हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. So आज हम लोग अपनी GuruNEETi के फिफ्टींथ एपिसोड के अंदर डिस्कस करने वाले हैं जो भी VECTOR और 3D से जो भी क्वेश्चंस आए थे, ठीक है, उनके बारे में। तो देखिए JEE Main के अंदर जब से ये तीस क्वेश्चन आने लगे हैं तब से ये मान लीजिए कि आपके VECTOR और 3D से मिलाकर के तीन क्वेश्चंस आने वाले हैं, ठीक है। दोनों से आपको हर पेपर में एटलीस्ट तीन क्वेश्चंस मिलेंगे, हो सकता है कि आपको चार भी मिल जाए, दो VECTOR और दो 3D से। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और बहुत ईजी टॉपिक होता है। बस आपको सारे कॉन्सेप्ट्स अगर पता है, ठीक है, तो सीधा का सीधा फॉर्मूले लगते हैं इसके अंदर और सीधे क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना होता है। क्लियर है? बहुत ही कम मीन्स आपको यहाँ पर मैनिपुलेशंस की जरूरत पड़ती है, ठीक है, आराम से क्वेश्चन आपके सॉल्व होते हैं। तो देखते हैं हम अपने जो लास्ट तीन अटेम्प्ट्स में जितने भी क्वेश्चंस आए थे, ठीक है, उनके बारे में वन बाय वन। सो देखिए हमारा जो पहला क्वेश्चन था वो क्या है, इसमें आपको दिया है कि A B C belong to real number be such that a square plus b square plus c square equal to one. देखिए A B C real number है और आपको ये दिया गया है कि यहाँ पर जो a square plus b square plus c square जो है आपका वो कितना है, वन है। <coughs> इसी के साथ आपको दिया गया है कि a cos theta equal to b cos theta plus two pi by three equal to c cos theta plus four pi by three, where theta equal to pi upon nine, then the angle between the vector this and this. तो देखिए क्वेश्चन को कैसे स्टार्ट करें, सबसे पहले आपसे इन दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल पूछा गया है, तो क्वेश्चन को हम वहीं से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या आएगा। इन दोनों के बीच में मान लेते हैं कि एंगल अल्फा है, तो कॉस अल्फा की जो वैल्यू आएगी हमारी वो क्या हो जाएगी, इन दोनों का dot product there is A B plus B C plus C A और डिवाइड बाई इसका दोनों का मॉडुलस, और दोनों का मॉडुलस यहाँ पर कितना आएगा हमारा A square plus B square plus C square. तो उसका भी ये है, इसका भी है, तो रूट आता है तो वो दोनों से क्या हो जाएगा, हट जाएगा और आपके सामने आ जाएगा A square plus B square plus C square, जिसकी वैल्यू आपको वन दी है। तो इसको अगर वन पुट करते हैं तो ये क्या बन जाएगा, देखिए ये बन जाएगा A B plus B C plus C A. अब इसकी वैल्यू हमें निकालनी है A B plus B C plus C A, और इसकी वैल्यू देखिए कैसे निकालेंगे। इसके लिए आपको ये तीन कंडीशंस दी गई है, A cos theta equal to B cos theta plus two pi by three equal to C cos theta plus four pi by three. तो देखिए ए बी सी इनके मल्टीप्लाई में है, ठीक है, तो हम एक काम करते हैं उसमें से ए बी सी को कॉमन निकाल लेते हैं। तो ए बी सी को अगर कॉमन निकालते हैं तो वो बन जाएगा one by A plus one by B plus one by C. और यहाँ पर देखते हैं, देखिए यहाँ से A one by A one by B और वन बाई सी की वैल्यू निकाल के पहले यहाँ पे पुट करते हैं, पहले इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, उसके बाद में जो ए बी सी की अगर रिक्वायरमेंट होगी तो इसको निकाल लेंगे, हो सकता है इसकी जरूरत ही ना पड़े तो उसके बारे में बाद में देखेंगे। So cos alpha will be equal to कितना आएगा, देखिए ए की वैल्यू क्या होगी, इसके लिए थीटा देखिए आपको 20 डिग्री दिया है, तो यहाँ पर पुट करें तो देखिए यहाँ से आपको मिलेगा A cos 20 will be equal to ये 120 प्लस 20 140 हो जाएगा, सो बी कॉस 140 will be equal to, यहां पर आ जाएगा सी कॉस, ये कितना होगा फोर पाई बाई थ्री, ठीक है ना, sixty into four two forty plus twenty, so C cos two sixty degree. तो ये तीन एंगल्स है यहाँ पर। तो मान लेते हैं कि ये सब लेमडा के इक्वल है। तो देखिए वन अपॉन ए की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, वन अपॉन ए की वैल्यू हो जाएगी कॉस लेमडा को बाहर कॉमन निकाल लेना, ठीक है। तो वन अपॉन ए, ठीक है ना, इधर आ जाएगा आपके सामने वन अपॉन ए और लेमडा आ जाएगा नीचे, तो ये हो जाएगा cos twenty by lambda, lambda को बाहर निकाल लिया। ऐसे दूसरा वाला हो जाएगा आपका कितना कॉस वन फोर्टी, और ऐसे तीसरा हो जाएगा आपका कितना कॉस टू सिक्सटी। देखते हैं कि इसका सम कितना आ रहा है, ठीक है ना, cos twenty plus cos one forty plus cos two sixty, इसका सम कितना आएगा इसके बारे में देखते हैं, ठीक है। तो देखिए वन बाय वन कन्वर्जन करते हैं। सबसे पहले ये वाली जो टर्म है ये हमारे पास में कितनी है, पहली टर्म में सिर्फ इसी को कैलकुलेट कर रहा हूं, वो बाद में देखेंगे ना। कॉस ट्वेंटी को तो ट्वेंटी ही रहने दिया, ठीक है, और कॉस वन फोर्टी और उधर है आपके सामने कितना कॉस टू सिक्सटी, ठीक है। तो एक काम करते हैं, उसको लिखते हैं one eighty plus sixty, one eighty plus eighty, इसको लिखते हैं वन एटी माइनस फोर्टी। तो देखते हैं कितना आएगा, यहां से आएगा कॉस ट्वेंटी माइनस, ये कन्वर्ट हो जाएगा कॉस फोर्टी में, और साथ में वहां से आएगा माइनस, ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका किसमें, कॉस किसमें, कॉस एटी के अंदर। चलिए बात करते हैं, इसमें से इसको माइनस साइन को कॉमन ले लेते हैं। तो यहां से कितना आएगा देखिए, cos twenty minus cos A cos B क्या होता है देखिए, कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी। तो कॉस ए प्लस बी जब करोगे तो आएगा two time cos A plus B by two, eighty plus forty, one twenty by two cos sixty, और साथ में आएगा कॉस ए माइनस बी जितना जो हो जाएगा forty by two, so there will be cos twenty. Cos sixty one by two होता है, टू से टू कट जाएगा, और cos twenty minus cos twenty ये कितना आ गया, जीरो आ गया। तो देखिए अगर ये वाली टर्म जीरो आ गई तो हमें पहले वाले को जैसे मैंने कहा कि हो सकता है जरूरत ही ना पड़े, तो ये हो जाएगा A B C by lambda into zero, जिसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और अगर कॉस अल्फा की वैल्यू जीरो है तो आपके दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल कितना होगा, 90 डिग्री। क्यों? क्योंकि जीरो तभी आता है एंगल, कॉस थीटा की वैल्यू जीरो तभी होती है जब अल्फा कितना होता है आपका, 90 डिग्री होता है। क्लियर है? तो एक ट्रिग्नोमेट्री प्लस vector का मैनिपुलेशन के साथ में क्वेश्चन था आपका फर्स्ट वन। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर टू में आपसे पूछा गया है कि The plane which bisect the line joining the points this and this at right angle also passes through the point. देखिए सबसे पहले तो हमें उस प्लेन की इक्वेशन निकालनी है, ठीक है ना, जो इन दोनों को क्या कर रही है, आपकी बाइसेक्ट कर रही है और परपेंडिकुलर है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ बच्चों, ये आपका कोई एक प्लेन है, इसके ऊपर इधर भी एक कोई पॉइंट है, इधर भी एक कोई पॉइंट है, तो इनका बाइसेक्ट करने का मतलब है इसका जो मिड पॉइंट होगा ना वो इस प्लेन पे लाई करेगा। तो इसका मिड पॉइंट कितना होगा बच्चों, four plus two six by two that is three. साथ में कितना आ जाएगा, minus two plus four that is two by two that is one, और साथ में कितना आएगा, three minus one two again that is one. एक बार चेक कर लीजिए, four plus two six minus two plus four two और three minus one is two divide by two that is three one one. इसके साथ में आपको ये चीज भी कहा गया है कि ये कैसे होना चाहिए, ये राइट एंगल होना चाहिए। तो राइट एंगल होने का मतलब क्या है कि ये जो लाइन और ये जो प्लेन है ये दोनों क्या होने चाहिए, राइट एंगल होने चाहिए, ठीक है, दोनों 90 डिग्री का कोण होना चाहिए दोनों के बीच। इसका मतलब ये हुआ कि इस प्लेन के जो डायरेक्शन रेशियो होंगे, ठीक है ना, वो इसी लाइन की करस्पॉन्डिंग होंगे। क्यों? क्योंकि जो डायरेक्शन रेशियो होते हैं प्लेन के वो क्या होते हैं, वो आपके उस प्लेन के परपेंडिकुलर होते हैं, और प्लेन के परपेंडिकुलर हम इस लाइन की डायरेक्शन में होंगे, और लाइन की डायरेक्शन में होंगे तो इसके डायरेक्शन रेशियो कितने आएंगे, four minus two that is two, minus two minus four that is minus six, और साथ में आएगा three minus one that is four. ये इसके डायरेक्शन रेशियोज है टू माइनस सिक्स और फोर, और ये पॉइंट है जिससे आपका प्लेन पास करेगा। तो आप अपने प्लेन की इक्वेशन निकाल सकते हो आराम से, आपकी इक्वेशन आ जाएगी। इसको आप डायरेक्शन रेशियो को सिंप्लीफाई करके one minus three comma two लिख सकते हो। एक बार चेक कर लो calculation, four minus two is two, minus two minus four is minus six और थ्री प्लस वन is four, बिल्कुल सही। ठीक है, ये कैसे लिख दिया, क्योंकि आप इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में ले सकते हो डायरेक्शन रेशियो को। चलिए बात करते हैं प्लेन की इक्वेशन होगी। देखो बच्चों, one into x minus three, साथ में आएगा आपके सामने minus three into y minus one, और साथ में आएगा आपके सामने वन इंटू वन नहीं two into z minus one will be equal to zero. ये प्लेन की इक्वेशन निकालने का तरीका होता है। अगर आपको डायरेक्शन रेशियो पता हो और एक पॉइंट पता हो तो बाहर डायरेक्शन रेशियो से मल्टीप्लाई करना है और अंदर आपको पास में क्या कर देना है, सब जगह पर जो पॉइंट जहां से प्लेन पास कर रहा है वो उसमें पुट कर देना है। तो देखिए बच्चों हमारा इक्वेशन कितना आएगा, हमारा इक्वेशन आएगा x minus three y plus two z, यहां पर आएगा माइनस थ्री, यहां पर आएगा प्लस थ्री और यहां पर आएगा माइनस टू, तो ये कट जाएगा और हमें प्लेन की इक्वेशन मिलेगी x minus three y plus two z will be equal to two. अब आपको देखना है कि ये प्लेन और कौन से पॉइंट से पास कर रहा है, तो इसमें पुट करके चेक कर लेते हैं। देखो बच्चों पहला पॉइंट है आपका four zero comma minus one, तो फोर ये जीरो और ये माइनस वन, तो फोर माइनस टू टू आ गया, आपका पहला ही ऑप्शन सही होगा। इसके अलावा भी आप बाकी ऑप्शंस को चेक कर सकते हो। I think मेरे हिसाब से और कोई ऑप्शन इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा होगा। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। चलिए आगे बात करते हैं question number three. Question number three क्या है देखिए हमारा, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको दिया है कि let x naught be the point of local maxima of fx equal to a dot b cross c। तो देखिए पहले हमें ये फंक्शन निकालना पड़ेगा लोकल मैक्सिमा के लिए, और a dot b cross c कैसे निकालते हैं सबको पता होगा बच्चों। यहाँ पर आपको क्या करना है, इसमें सबसे पहले VECTOR a को लिखना है x minus two three, फिर b को लिखना है minus two x minus one, और फिर आपको c को लिखना है there will be seven minus two and x, ठीक है, और इसको जीरो कर देना है, इसको जीरो नहीं, ये a dot b cross c की वैल्यू होगी, ठीक है, जो फंक्शन बनेगा आपका एफ ऑफ एक्स बनेगा ये, ठीक है ना। कितना आ रहा है चेक करते हैं, देखिए इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने का तरीका, x को मल्टीप्लाई किया सो आपको मिलेगा x cube, ठीक है, आगे कितना आएगा देखो two into seven there will be fourteen, फिर कितना आएगा three plus four plus four six, three into two into two, four into three will be twelve, फिर आएगा देखिए माइनस साइन के साथ इनको ऐसे मल्टीप्लाई करना है, माइनस का ट्वेंटी वन एक्स, इसको मल्टीप्लाई किया तो आएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस का two x, twenty one plus two, और यहाँ पर मिलेगा आपको प्लस का फोर एक्स। तो ये आपका फंक्शन हो जाएगा। इस फंक्शन का अगर लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा निकालना है तो हमें इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, और इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो देखिए एफ डैश एक्स कितना आएगा, एफ डैश एक्स मिलेगा हमें थ्री एक्स स्क्वायर, ये जीरो हो जाएंगे दोनों, वहां से आएगा देखिए कितना ट्वेंटी वन और सिक्स कितना हो गया ट्वेंटी सेवन, तो यहां से मिलेगा आपको माइनस ट्वेंटी सेवन। तो इसको ये जीरो आपका दो पॉइंट पर बनेगा बच्चों, x square minus nine x plus three into x minus three. तो लोकल मैक्सिमा कहां पर होगा आप सबको पता होगा, क्यूबिक का जो ग्राफ बनता है, ठीक है, अगर एक्स क्यूब का साइन पॉजिटिव हो तो वो ऐसे नाचता है, ऐसे नाचता है तो मैक्सिमा इस पॉइंट पर आएगा। इसको कट करेगा नहीं करेगा एक्स एक्सिस से हमें मतलब नहीं, हमें बस इतना देखना था मैक्सिमा कौन सा होगा, तो मैक्सिमा पहले वाला पॉइंट होगा, मीन्स आपका जो लोकल मैक्सिमा होगा at x equal to x naught, तो एक्स not x की जो वैल्यू आ जाएगी आपकी वो कितनी आ गई बच्चों, वो आ गई माइनस थ्री। एक्स की वैल्यू जब माइनस थ्री हम यूज करेंगे तो हमारे जो तीनों वेक्टर्स हैं हमें वो मिल जाएंगे, और अगर VECTOR मिल जाएंगे तो हम सबका डॉट प्रोडक्ट आराम से निकाल सकते हैं। देखिए ए डॉट बी, ए को बी के साथ डॉट प्रोडक्ट किया, देखिए बच्चों कितना आएगा, उसको उसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे ए को बी के साथ तो आपको मिलेगा माइनस का टू एक्स, साथ में फिर से आएगा आपके सामने माइनस टू एक्स, और फिर से आएगा आपके सामने माइनस थ्री। ये तो बच्चों सिर्फ ए डॉट बी निकला, ऐसे ही आपको बी डॉट सी निकालना है तो आएगा आपके सामने माइनस फोर्टीन, इसी के साथ आपको मिलेगा माइनस टू एक्स, इसी के साथ आपको मिलेगा माइनस एक्स। चलिए ए डॉट सी की बात करते हैं। ए डॉट सी के अंदर आएगा आपके सामने सबसे पहले सेवन एक्स, इसके बाद आएगा आपके सामने फोर और इसके बाद में आपको मिलेगा थ्री एक्स। तो ये आपका तीनों का डॉट प्रोडक्ट आ गया, A dot B, B dot C and C dot A. सारी वैल्यूज आ चुकी है, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखते हैं कितना मिलता है हमें। सबसे पहले x की टर्म को देखते हैं वन बाई वन। देखिए minus two minus two minus four और माइनस टू माइनस सिक्स और वन माइनस सेवन से प्लस सेवन कैंसिल आउट, जरूरत ही नहीं है। अच्छा एक एक्स बच गया, थ्री एक्स। चलिए कांस्टेंट टर्म को देखते हैं। कांस्टेंट टर्म आएगी माइनस थ्री माइनस फोर्टीन और प्लस फोर, तो प्लस वन बच जाएगा, so there will be minus thirteen. X की वैल्यू पुट की माइनस थ्री, सो आपको यहां से मिलेगा minus nine comma minus thirteen, दोनों को ऐड कर दिया तो हमारा आंसर आएगा माइनस ट्वेंटी टू, जो कि आपको ऑप्शन दिया गया है ऑप्शन नंबर थ्री, जो कि आपका सही आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं question number four. Question number four क्या है देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा गया है कि क्या पूछा गया है कि the distance of the point from the plane measured parallel to the line this is. देखिए आपको क्या करना है, इस पॉइंट की इस प्लेन से दूरी निकालनी है, ठीक है ना, डिस्टेंस कैलकुलेट करनी है जो उस लाइन के पैरेलल होनी चाहिए। इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि अगर जैसे ये प्लेन है आपके सामने और इधर से कोई एक लाइन जा रही है, तो इधर एक कोई पॉइंट है आपका, पॉइंट कितना है, पॉइंट है आपका one comma minus two comma three, ठीक है। तो हमें इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस नहीं चाहिए, हमें इस लाइन की डायरेक्शन में ही डिस्टेंस चाहिए कि ये डिस्टेंस कितनी होगी इस पॉइंट से लेकर के जब तक इसके ऊपर हम जाकर के इसको कट करेंगे। तो देखिए बच्चों कैसे करेंगे, हम क्या करेंगे, हम यहां से one comma minus two comma three से क्या करेंगे, एक लाइन की इक्वेशन लिखेंगे जिस जो इस पॉइंट से तो पास कर रही है और इसके डायरेक्शन रेशियो इस लाइन के पैरेलल है जो आपको क्वेश्चन में दिए हैं टू थ्री कॉमा माइनस सिक्स। तो देखिए बच्चों हमारी इक्वेशन आएगी x minus one divide by कितना है two will be equal to y plus two divide by कितना है थ्री और साथ में कितना आएगा z minus कितना माइनस थ्री और डिवाइड में कितना है, डिवाइड में है माइनस सिक्स और इक्वल टू में मान लेते हैं कि r है। अब इस r का क्या करेंगे, इस r से देखिए हम इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे। अगर ये पॉइंट मान लेते हैं p है तो पॉइंट q के कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे। कैसे, ये पॉइंट Q के जो आर्बिट्री पॉइंट्स होंगे आपके सामने वो कितने आ जाएंगे, देखिए x equal to two r plus one, साथ में थ्री आर माइनस टू और साथ में minus six r plus three. ये पॉइंट Q के r के टर्म में कोऑर्डिनेट्स है, लेकिन r की वैल्यू हम निकाल सकते हैं क्योंकि पॉइंट Q आपका प्लेन के अंदर लाई कर रहा है, तो प्लेन के अंदर इसको पुट कर दीजिए बच्चों, तो आपको मिलेगा two r plus one minus y, so three r plus two और plus z minus six r plus three, और ये हमें कितना दिया गया है, ये हमें दिया गया है कि फाइव है। चलिए बात करते हैं कितना आ रहा है r, यहां से मिलेगा हमें इसको सिंप्लीफाई किया तो ये one plus two three, three plus three six, six उधर चला गया तो उधर मिलेगा आपको माइनस वन, और इधर आपके सामने है कितना टू are, यहाँ पर है माइनस थ्री are और यहाँ पर है minus nine, so minus nine और साथ में कितना है तीन और दो पाँच तो कट गया तो माइनस वन, तो यहाँ पर आपको मिलेगा आर कितना सेवन के टर्म में, सिक्स और seven eight nine, nine minus two, so there will be minus seven R, और तीन और अच्छा ये तो उधर चला ही गया, तो आर की वैल्यू आ गई आपकी वन बाई सेवन, are आ चुका है, ठीक है। तो हमें हमारी डिस्टेंस भी मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि डिस्टेंस जो होगी वो क्या होगी, वो पी और क्यू की, the distance of the point this from the plane, ठीक है ना, आ, इस प्लेन से डिस्टेंस क्या होगी जो कि इस लाइन के पैरेलल मेजर की गई है, ठीक है। तो ये आर की वैल्यू वन बाई सेवन जब हम यहाँ पुट करेंगे तो देखिए हमें पॉइंट कितना मिलेगा, हमें पॉइंट मिलेगा, देखिए पॉइंट क्यू के जो कोऑर्डिनेट्स है हमारे सामने वो आएंगे कितने, इसमें पुट कीजिए one by seven, two by seven plus one, so there will be nine by seven, और कितना आएगा बच्चों three R, three by seven minus two minus fourteen minus eleven by seven, और कितना आएगा minus six plus twenty one, so twenty one में से माइनस सिक्स करेंगे तो फिफ्टीन बाई सेवन। ये पॉइंट क्यू के कोऑर्डिनेट्स है, ये पॉइंट पी था, तो यहाँ से पी क्यू डिस्टेंस आ जाएगी आपके सामने। पी क्यू डिस्टेंस कितनी आ रही है देखिए, पी क्यू डिस्टेंस मिलेगी आपको nine by seven minus one, so there will be four upon forty nine plus minus eleven by seven minus two, तो fourteen minus eleven three, there will be nine upon forty nine, और साथ में आएगा देखिए बच्चों twenty one minus fifteen six, there will be thirty six upon forty nine. सबको सिंप्लीफाई कर लीजिए तो आपका आंसर आएगा वन, जो कि आपका सही आंसर है। इसमें बच्चे गलती क्या करते हैं, जो कोऑर्डिनेट्स में पढ़ते हैं ना, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, यहाँ से जो आर की वैल्यू आ जाती है उसी को ही क्या मान लेते हैं, उसी को डिस्टेंस मान लेते हैं और सीधा ऑप्शन थ्री पे क्लिक कर देते हैं। लेकिन ऑप्शन थ्री बच्चों गलत होगा आपका, क्योंकि ऑप्शन पहला सही है, यहाँ पर वन आएगी ये डिस्टेंस, ठीक है। यहाँ पर जो आर होती है वो डिस्टेंस नहीं होती है, ठीक है ना। आर से तो आपको पॉइंट मिलेगा, क्यू डिस्टेंस आपको निकालनी पड़ेगी, फिर डिस्टेंस फॉर्मूला लगा करके, जैसे हम लोगों ने यहाँ पर अभी कैलकुलेट की है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर पूछा देखिए आपसे क्या पूछा गया है, चलिए बात करते हैं। ABC is the image of the point one comma two comma minus three in the line this. देखिए आपको एक लाइन दी गई है और एक पॉइंट दिया गया है, there point will be one two comma minus three, और आपको बोला गया है कि ए बी सी जो है वो इसकी इसके अंदर क्या है, वो इसके अंदर इसकी इमेज है तो हमें a plus B plus C की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखिए बच्चों कैसे कैलकुलेट करेंगे। One comma two comma minus three आपको दिया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्योंकि इमेज है तो हम इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे, ये इसके परपेंडिकुलर होगा। और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स कैसे निकालेंगे, उसके लिए सबसे पहले हम इस वाली जो लाइन है इसके ऊपर ये पॉइंट मानेंगे Q, ये पॉइंट P और ये इसकी इमेज P dash. चलिए पॉइंट Q के कोऑर्डिनेट्स कितने आएंगे R के फॉर्मेट में, देखिए बच्चों टू आर माइनस वन, ठीक है ना, इक्वल टू में इसमें R ले लें इक्वेशन के इक्वल टू में, जैसे अभी पीछे किया था। So two r minus one minus two r plus three minus two r plus three और कितना आएगा बच्चों माइनस are, क्योंकि जेड में तो कितना है जीरो। तो ये आपके इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आ गए। अब कैसे निकालेंगे हम एबीसी, पहले हम यहाँ से आर निकालेंगे। हमें पता है कि इस लाइन की करस्पॉन्डिंग जो VECTOR होगा और इस लाइन की करस्पॉन्डिंग जो VECTOR है दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। इसके डायरेक्शन में आपको डायरेक्शन रेशियो दिए गए हैं two comma minus two comma minus one, और इसके केस में हम पी क्यू और क्यू की हेल्प से निकाल सकते हैं। तो देखिए बच्चों हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा two time two r minus one minus one, so two r minus two minus two time यहाँ कितना आएगा minus two r plus three minus two, so minus two r plus one, minus two r plus one, और तीसरा कितना है माइनस वन, तो माइनस वन के साथ में कितना मिलेगा, डॉट प्रोडक्ट करना है हमें, ठीक है, minus r minus three, so minus r plus three हो जाएगा, माइनस आर प्लस थ्री, और ये कितना होना चाहिए जीरो होना चाहिए। एक बार क्रॉस चेक कर लें, two r minus two minus two r plus one बिल्कुल सही, और माइनस आर प्लस थ्री बिल्कुल सही है। मल्टीप्लाई करना है two minus two and minus one से। यहां से देखते हैं आर कितना आ रहा है, आर आएगा देखिए four r minus four plus four r minus two plus r minus three will be equal to zero. कितना आ रहा है बच्चों, चार चार आठ और एक नाइन are, चार और दो छः और तीन नौ, minus nine equal to zero. तो देखिए आर की वैल्यू कितनी अच्छी आ रही है वन। अच्छी का मतलब क्या हुआ कि हमारा आसान पॉइंट आ गया। वन यहाँ पुट करेंगे तो देखिए पॉइंट क्यू के कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे हमें, two minus one is one, यहाँ वन पुट करेंगे तो three minus two this is also one, और यहाँ पर आपके पास में वन पुट करोगे तो that is minus one. तो देखिए ए बी सी क्या होगा, ठीक है, इस पॉइंट पी और पी डैश का मिड पॉइंट होना चाहिए क्यू। तो देखिए क्यू की वैल्यू वन आनी चाहिए, वहां पर वन है तो ए की वैल्यू वन होगी, तो one plus one two by two हो जाएगा वन। ऐसे ही वहां पर टू है, यहाँ पर हमें वन चाहिए तो बी जीरो हो जाएगा बच्चों।
बी जीरो आ गया, इसके बाद में उधर माइनस थ्री है, हमें माइनस वन चाहिए, तो सी की वैल्यू कितनी होगी, ठीक है, सी की वैल्यू देखो उधर माइनस थ्री है तो सी की वैल्यू प्लस वन होगी, तो सी की वैल्यू प्लस वन आ जाएगी। ठीक है, ए वन आ गया, बी आपका जीरो है, और साथ में ही सी की वैल्यू कितनी है हमारी, सी की वैल्यू वन आ रही है, और सी की वैल्यू वन आ रही है, तो इन तीनों से अगर हम देखें तो हमारा जो आंसर आएगा A plus B plus C किसके बराबर है, तो वो टू के बराबर आ जाएगा, और हमारा जो तीसरा ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सही हो गया। क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, और क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है देखिए हमारा, the volume of the parallelepiped whose edges are the given by the vector this, this and this. तीन वेक्टर्स दिए गए हैं तो हमें उस पैरेललोपाइप का वॉल्यूम निकाल दिया गया है, तो एन निकालना है पहले तो वहां से, फिर देखना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए पैरेललोपाइप का वॉल्यूम अगेन वही होता है A dot B cross C, सबको पता होगा फॉर्मूला। ये फॉर्मूला जैसे ही लगाएंगे तो देखिए हमें कितना मिल रहा है, ए कितना होगा वन वन एन, बी कितना है टू फोर माइनस एन, और सी कितना है वन एन थ्री। चलिए करते हैं बात, कितना आ रहा है हमारा आंसर, और ये आंसर दिया है आपको कितना वन फिफ्टी एट। चलिए देखते हैं, यहां से मिलेगा हमें देखिए one twelve plus n square minus one, this and this cancel out, six plus n plus n, ये ये गया two n minus four will be equal to one fifty eight. चलिए देखते हैं, सॉल्व करते हैं इक्वेशन। क्वाड्रेटिक बनेगी I think, n square plus two n square that is three n square. N की टर्म देखिए minus n minus four n, so there will be minus five n, और कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म आपकी उधर से तो आएगी नहीं, यहां से आएगी माइनस सिक्स और यहां से आएगी प्लस ट्वेल्व, तो ट्वेल्व माइनस सिक्स हो जाएगा आपके सामने कितना, there will be plus six will be equal to one fifty eight. एक बार चेक कर लीजिए, देखिए ट्वेल्व प्लस एन स्क्वायर बिल्कुल सही, again minus one, six plus n और इधर एन, यहां से मिलेगा आपको टू एन माइनस फोर। इसको सिंप्लीफाई किया, two n square plus n square is three n square minus n minus four n, so there will be minus five n, और साथ में मिलेगा आपको twelve minus six will be six will be equal to one fifty eight. देखते कितना आएगा, इधर अब मिलेगा हमें three n square माइनस फाइव एन, और ये नंबर इधर आ जाएगा तो मिलेगा one fifty two will be equal to zero. इसके हमें फैक्टर्स करने हैं, देखिए कितने आ रहे हैं, ठीक है। सो एक तो देखिए थ्री एन आएगा ही, नो डाउट, कोई डाउट ही नहीं होना चाहिए। अच्छा वन फिफ्टी टू, ठीक है ना, वन फिफ्टी टू ही आ रहा है, बिल्कुल वन फिफ्टी टू। तो वन फिफ्टी टू आपके दो नंबर के मल्टीप्लीकेशन से आ जाए, ठीक है ना, वन फिफ्टी टू। देखिए एक टू को अगर अलग करते हैं तो दूसरा पीछे कितना बचेगा, सेवेंटी सिक्स, और टू को अलग किया फोर, कितना बचेगा थ्री थर्टी एट, और एक टू को अलग किया एट, और इधर कितना आ जाएगा nineteen. So nineteen into eight one fifty two होता है क्या? बिल्कुल nineteen into eight one fifty two ही होता है। और एट के साथ में अगर हम एट में या ट्वेंटी फोर और नाइनटीन तो फाइव भी आ जाएगा, बिल्कुल सही बात है। तो एक जगह नाइनटीन आएगा और एक जगह पे एट आएगा, तो देखिए कितना आएगा, सीधा कर लिया हमने, ठीक है ना। थ्री एन नेगेटिव साइन है तो जो बड़ा नंबर है वो आपका नेगेटिव में आएगा, तो एक है ये और दूसरा है एन माइनस, एक बार एक नेगेटिव एक पॉजिटिव आएगा, कौन सा आएगा, जो बड़ा नंबर है। देखिए अगर मैं यहाँ एट यूज करता हूँ तो ये एट बाई थ्री होगा, और अगर मैं इधर नाइनटीन यूज करता हूँ, अच्छा अगर थ्री इधर यूज हो रहा है आपका तो थ्री एट के साथ मल्टीप्लाई होगा, मीन्स एट इधर आएगा आपके सामने और नाइनटीन इधर आएगा, और बड़े वाला नंबर नेगेटिव में होगा मीन्स ये पॉजिटिव में होगा, तो ये आएगा आपके सामने, ठीक है। थ्री एन प्लस नाइनटीन और एन माइनस एटीन, आप चाहो तो मल्टीप्लाई करके देख सकते हो। तो इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से एन की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, एट आ रही है, और एन की वैल्यू एट है तो ऐसा ऑप्शन तो हमें दिया हुआ नहीं है, लेकिन साथ में देखिए हमें ऐसा भी दे रखा है बी डॉट सी, तो एक बार बी डॉट सी की बात करते हैं कितना आएगा, तो बी डॉट सी आएगा आपके सामने टू प्लस फोर एन और माइनस थ्री एन, तो ये बनेगा आपके सामने टू प्लस एन और एन की वैल्यू आई थी एट, तो एट प्लस टू टेन, तो बी डॉट सी की वैल्यू आ रही है टेन। क्या टेन दिए हमें? बिल्कुल टेन दिए, तो ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगर ये नहीं होता तो फिर हम ए डॉट सी निकालते, कोई तो सही होता, क्योंकि क्वेश्चन आया तो कोई ना कोई सही जरूर होगा, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। उसको फैक्टर कैसे किया वो थोड़ा सा ट्रिकी था, आप लोग अगर नॉर्मल तरीके से कर सकते हो, अगर इस तरीके से नहीं समझ में आया हो तो। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है देखिए, If for some alpha belong to real number the line this and this are coplanar. देखिए दो लाइंस अगर कोप्लेनर है तो क्या कंडीशन होती है, ठीक है। सिंपल सी बात है कि दो लाइन एक ही प्लेन के अंदर है तो दो VECTOR तो ये और एक VECTOR जो इन दोनों से मिलेगा वो तीनों VECTOR कोप्लेनर होंगे, और तीन VECTOR कोप्लेनर है तो उससे क्या मिलता है आपको, उससे उसकी जिससे जो डिटर्मिनेंट बनती है वो जीरो हो जाएगी। तो यहाँ से पॉइंट होगा माइनस वन टू और वन, और यहाँ से पॉइंट होगा माइनस टू माइनस वन और माइनस वन।
तो सबसे पहले इसी से एक VECTOR बनेगा, देखते हैं वो कितना आएगा। माइनस टू माइनस वन या minus one minus two one, two plus one that will be three, और one plus one that is two, one three two. नीचे है मेरे पास टू माइनस वन और वन, और यहाँ पर है अल्फा फाइव माइनस अल्फा और वन। इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। तो यहाँ से देखिए हमें अल्फा मिल जाएगा, ठीक है ना। कैसे मिलेगा, वैसे ही सॉल्व करते हैं वापस। ये और ये गया वन, तो यहाँ से आएगा माइनस वन, ये भी माइनस साइन के साथ, तो ये हो जाएगा आपका alpha minus five, so plus alpha minus five. सही किया ना, minus one minus five plus alpha, बिल्कुल सही। माइनस थ्री, ये और ये गया, टू माइनस अल्फा, सिर्फ प्लस टू, ये five into two, so there will be ten minus two alpha, और साथ में आएगा प्लस अल्फा। तो ये बन जाएगा आपका क्या, इस डिटरमिनेंट का सॉल्यूशन। इसे कितना मिल रहा है हमें, इसे मिल रहा है अल्फा माइनस सिक्स, यहां से कितना मिलेगा, minus six plus three alpha, minus six plus three alpha, और वहां से कितना आ रहा है, वहां से आ रहा है ten into two twenty, plus का ट्वेंटी, और साथ में आएगा आपके माइनस अल्फा, सो माइनस का two alpha, that will be equal to zero. तो कितना मिला बच्चों, alpha plus three four minus two, so there will be two alpha, और साथ में आएगा minus six minus six minus twelve और plus twenty, so there will be eight will be equal to zero. तो यहाँ से अल्फा की वैल्यू मिलेगी बच्चों आपको माइनस फोर। एक बार कैलकुलेशन देख लें कि आगे चल के दिक्कत आ जाए। तीन और एक चार माइनस दो दो होता है, बिल्कुल सही, और माइनस छः और माइनस छः बारह प्लस बीस, there will be eight, और वो भी प्लस का, तो अल्फा की वैल्यू माइनस फोर, ये हमारा सही आंसर है। अब क्या आगे बोला गया है, this and this are coplanar, then the L two pass through the point. तो एल टू कौन से पॉइंट से पास कर रही है, तो चलिए चेक कर लेते हैं। वहां पर आपके पास में क्या है, एल टू के अंदर अल्फा की वैल्यू अगर माइनस फोर पुट करें तो हमारा जो आर्बिट्री पॉइंट है वो कितना है, देखो आर्बिट्री पॉइंट आएगा, अगर इक्वल टू में आर कर दें तो minus alpha minus two, alpha की वैल्यू कितनी है माइनस फोर, तो माइनस का four R minus two, minus का four R minus two, alpha की वैल्यू माइनस फोर पुट करेंगे nine, nine R minus one, इसके बाद वन, तो वन तो सीधा है, तो सीधा आर माइनस वन। चलिए एक काम करते हैं, तीसरे वाले से चेक करते हैं कि पहला और दूसरा आ रहा है क्या। देखिए आर माइनस वन की वैल्यू अगर पहले ऑप्शन को चेक करें तो आर माइनस वन की वैल्यू माइनस टू, तो आर मिलेगा आपको माइनस वन, और आर की वैल्यू माइनस वन यहाँ पुट करने से टेन नहीं आ रहा है, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया। इसकी वैल्यू टू लेते हैं तो थ्री आएगा, इसमें थ्री पुट करेंगे, so four into three twelve, minus twelve minus two minus fourteen, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा।
फिर से देखिए माइनस टू लेते हैं तो माइनस टू लेने से माइनस वन आएगा और माइनस वन पुट करने से यहाँ पर कितना मिलेगा हमें, यहाँ पर मिलेगा फोर माइनस टू, तो इस बार टू मिल चुका है, तो पहला कोऑर्डिनेट तो सही है। आर माइनस वन की वैल्यू माइनस टू, तो आर माइनस वन इसमें पुट किया तो इसमें आएगा minus nine minus one minus ten, ये भी सही है और इसको तो हमने लिया ही था, that means आपका तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है ना। इसको सेटिस्फाई करने वाला आपका कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन है, जो कि सही आंसर है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट क्या है देखिए, आजा। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर क्या बोला गया आपको, if the foot of perpendicular from the point this on the line this is three five seven, then the shortest distance between the line L1 and L2 is equal to। देखिए दो लाइंस के बीच के अंदर अगर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछी गई है तो स्क्यू लाइंस होगी, और L1 और L2 के बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछी है तो पहले हमें L1 proper चाहिए होगी, और L1 के अंदर हमें क्या दिया गया है, L1 के अंदर हमें एक आर्बिट्री पॉइंट दिया गया है, there will be A और L, L, तो हमें सबसे पहले A और L की वैल्यू निकालनी है। देखिए बच्चों कैसे निकालेंगे, उसके लिए आपको क्या दिया गया है L1 के अंदर कि इधर एक पॉइंट है फोर कॉमा थ्री कॉमा एट, ठीक है, और इससे इसके ऊपर जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर आ रहा है हमारा वो आ रहा है थ्री कॉमा फाइव कॉमा सेवन। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हमें इस लाइन के परपेंडिकुलर एक VECTOR पता है और इस लाइन की करस्पॉन्डिंग एक VECTOR पता है, तो यहां से हम L निकाल सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि L कितना होगा। तो L आएगा हमारा थ्री कॉमा फाइव कॉमा सेवन, ठीक है, तो फोर माइनस थ्री कितना हो जाएगा वन, ये इसके डायरेक्शन रेशियोज है, थ्री माइनस फाइव माइनस टू और एट माइनस सेवन वन, ये इस वाली लाइन के डायरेक्शन रेशियो है जो ऊपर से हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ की है, उसके है एल थ्री और फोर और दोनों परपेंडिकुलर है, तो L minus three into two minus six और प्लस फोर will be zero, तो यहाँ से L की वैल्यू मिल गई हमें टू। L की वैल्यू आ गई। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने के लिए हमें A भी चाहिए होगा। A कैसे निकालेंगे देखिए, इस लाइन के ऊपर मेरे को पॉइंट पे पता है एक को कितना थ्री कॉमा फाइव कॉमा सेवन और एक पॉइंट है मेरा ए कॉमा टू कॉमा फोर, और इन दोनों से आपको इसी लाइन के डायरेक्शन रेशियोज मिलेंगे। तो थ्री कॉमा फाइव कॉमा सेवन के अलावा आपको और कौन सा पॉइंट पता है, ए कॉमा टू कॉमा फोर। तो यहाँ से पहले ए निकालिए। देखिए बच्चों, ए इसी से इसी लाइन के डायरेक्शन रेशियोज आएंगे जो कितने आएंगे देखिए, ए माइनस थ्री डिवाइड बाई एल, एल कितना है टू, ये इक्वल होना चाहिए किसके, two minus five, there will be minus three divide by three के इक्वल होना चाहिए, ठीक है ना। Two minus five minus three divide by three, बिल्कुल। तो यहाँ से कितना मिलेगा बच्चों, थ्री से थ्री कट जाएगा, माइनस टू, तो ए की वैल्यू आ जाएगी थ्री माइनस टू, तो ए की वैल्यू वन आ जाएगी। ए आ चुका है वन और एल आ चुका है टू। अब हम क्या कर सकते हैं, आराम से शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकाल सकते हैं। अब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने के लिए आपको करना क्या होगा, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वाला फॉर्मूला यूज करना होगा। पता होगा सबको, नहीं पता है तो देखिए कैसे निकालते हैं, तरीका ध्यान में रखिए। एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, ठीक है, वैसे पैरेलल नहीं, स्क्यू लाइन से, ठीक है, तो थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी भी हो सकती है, ठीक है। तो अगर आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालनी है तो पहले इसके ऊपर एक पॉइंट लीजिए और इसके ऊपर भी एक, इसके ऊपर भी एक पॉइंट ले लीजिए, ठीक है। ये वाला जो VECTOR बनेगा, पॉइंट पता है हमें, आर यहाँ से ये जो है एल थ्री और फोर और या सॉरी पॉइंट तो पता है ना हमें, ए टू फोर उस पर लाई कर रहा है, टू फोर फाइव इस पे लाई कर रहा है, ये देखो ये रहा टू फोर फाइव दूसरी पर, ए कितना आया था वन, वन टू फोर इस पर, तो इससे हमें एक VECTOR मिलेगा, ठीक है। और इस VECTOR का प्रोजेक्शन निकालिए इस वाले VECTOR पर, और ये VECTOR क्या होगा आपका, ये होगा इसके जो डायरेक्शन रेशियो होते हैं, मान लेते हैं कि ये वाला VECTOR बी है और ये वाला जो VECTOR है मेरा ये VECTOR बी वन है और ये बी टू है, तो इन दोनों लाइन के परपेंडिकुलर VECTOR, क्योंकि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमेशा परपेंडिकुलर होगी, तो ये होगा B one cross B two के इक्वल। तो इन दोनों के इसके ऊपर क्या कीजिए, उस VECTOR का प्रोजेक्शन फाइंड आउट कीजिए, वही आपकी लेंथ होगी। और ये काम आप लोगों को करना है। जैसे ही आप ये प्रोजेक्शन फाइंड आउट करेंगे आपको इसकी वैल्यू मिलेगी वन अपॉन रूट सिक्स। एक VECTOR का दूसरे के ऊपर प्रोजेक्शन निकालते हैं, ए का बी पे निकालना है तो ए डॉट बी कैप, ये प्रोजेक्शन का फॉर्मूला होता है। मीन्स इसका आपको इसके साथ डॉट प्रोडक्ट करना है और B one cross B two जो आएगा आपका, ठीक है, उसको आपको क्या करना है, उसका मॉडुलस लेना है, जो रूट सिक्स जब पूरा सॉल्व करोगे तो आपका फाइनली आंसर आएगा वन बाई रूट सिक्स। थोड़ा सा बड़ा है, आप लोग कर सकते हैं आराम से। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन देख के बड़ा डरावना लग रहा है, लेकिन डरावना है नहीं एक्चुअली, ठीक है। जो क्वेश्चन जितना बड़ा होता है ना वो उतना ही इजी होता है। चलिए बात करते हैं। X Y Z be the arbitrary point lying on the plane P which passes through the point this, this and this. देखिए इन तीन पॉइंट से पास होने वाला प्लेन होगा x plus y plus z will be equal to कितना, 42। और ध्यान से अगर देखिए आपके जो तीन टर्म यूज हो रही है, x माइनस इलेवन को अगर इधर कर लें प्लस y माइनस कितना 19 और Z minus कितना यूज हो रहा है, 12, ठीक है। तो इस तीनों का सम देखेंगे तो 42 आएगा और इसकी वैल्यू 0 होगी। Means A plus B plus C कितना है, 0। इसके अंदर पुट करेंगे इनको ए बी सी, पहले पार्ट थ्री, थ्री को तो 3 रहने दो, ये बनेगा A divide by B square C square, यहां पर कितना आएगा B divide by A square C square, यहां पर कितना आएगा, यहां पर आएगा मेरे पास सी और नीचे है ए स्क्वायर बी स्क्वायर। और आगे वाला जो पार्ट है उसको एक बार रहने दीजिए, उसके बाद पहले इसको देख लेते हैं, ठीक है। एलसीएम कितना आएगा बच्चों, एलसीएम आएगा A square B square C square, B square C square cancel out, तो A square into A, A cube plus B cube plus C cube, ठीक है। और A cube plus B cube plus C cube किसके इक्वल होगा, थ्री इंटू ए बी सी। क्यों? क्योंकि A plus B plus C वहां पर कितना आया था, जीरो। अगर वो जीरो होता है तो ये थ्री ए बी सी के इक्वल होता है, तो यहां से मिलेगा माइनस का three into three, A B C cancel out हो जाएगा, divide by A B C. अब आगे वाली टर्म को देखते हैं, देखो minus fourteen minus X plus Y plus Z कितना था, फोर्टी टू डिवाइड बाई नीचे कितना आ रहा है, नीचे आ रहा है, अच्छा ये प्लस था यहाँ पर, प्लस साइन, ठीक है ना, ये plus forty two A B C, नीचे फोर्टीन भी है और A B C, X plus Y plus Z कितना आया था फोर्टी टू, तो वो पुट कर दिया यहाँ पर, इसको इससे सिंप्लीफाई किया तो ये थ्री टाइम, तो इससे ये पूरा पार्ट कट जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा थ्री। देखिए मैंने कहा, जो कहा था कि जो क्वेश्चन जितना डरावना दिखता है ना वो उतना ही इजी होता है बच्चों। इसका आंसर थ्री आएगा, मीन्स पहला ऑप्शन आपका सही आंसर है। क्लियर है? कोई डाउट किसी को? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में बात करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर टेन में आपको एक दो VECTOR दिए ए और बी, साथ में एक कंडीशन दी है कि R cross A will be equal to R cross B, R vector इसको सेटिस्फाई कर रहा है तो इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है ना। ये हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है। चलिए करते हैं बात। सबसे पहले तो ये जो कंडीशन दी है ना R cross A will be equal to R cross B, इसमें आर क्रॉस को अगर इधर ले आए तो ये बन जाएगा A minus B will be equal to zero, और दो VECTOR का क्रॉस प्रोडक्ट जीरो है, मीन्स दोनों कैसे हैं, दोनों पैरेलल है, so R equal to lambda time A minus B. यहां से आप आर की वैल्यू निकाल सकते हो सिर्फ एक वेरिएबल के टर्म में, that is lambda. So R will be equal to आ जाएगा लैम्डा टाइम कितना, A minus B, two minus seven is minus five I, Minus three minus J, so minus four J, plus four minus six, there will be plus ten K. और इस आर का अगर आप किसके साथ डॉट प्रोडक्ट करोगे, I plus two J plus K, तो इसके साथ में अगर इसका डॉट प्रोडक्ट करते हैं, ठीक है ना, R dot I plus two J plus K, तो देखिए कितना आएगा, लेमडा तो बाहर कॉमन आ जाएगा, माइनस फाइव, साथ में आएगा माइनस एट और साथ में आएगा प्लस टेन, और ये कितना दिया है आपको माइनस थ्री। माइनस थ्री के साथ जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो eight minus five thirteen, thirteen plus three minus three, minus three से three cancel out, so lambda की वैल्यू आ गई वन, लेमडा वन आ गया, तो आपको आपका VECTOR आर मिल गया जिसका उसके साथ डॉट प्रोडक्ट निकालना है, किसका, minus five I minus four J plus ten K, इसका डॉट प्रोडक्ट निकालना है किसके साथ, two I cap minus three J cap plus K cap के साथ। निकाल सकते हो बच्चों, डॉट प्रोडक्ट तो आपका फेवरेट टॉपिक होना चाहिए, बहुत बच्चों का होता है। Minus ten minus forty minus four minus three there will be plus twelve, और ten into one there will be plus ten, तो ये कट जाएगा और ये आपका आंसर आ जाएगा ट्वेल्व, जो आपका कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन, जो कि सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन के अंदर आपको दिया है एक VECTOR जिसको सिंप्लीफाई करना है। देखिए कर ले, बहुत सारे क्रॉस प्रोडक्ट है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से एक को एक के साथ में स्टार्ट कीजिए, इसको इसके साथ स्टार्ट कीजिए। सबसे पहले ए एंड बी परपेंडिकुलर है, इसका ध्यान भी रखना है। चलिए पहले किसके पास जाएंगे, दूर वाले के पास, सो इसका इसके साथ dot product, so A dot B into vector A minus A dot A into vector B. पहले दूर वाले के साथ फिर पास वाले के पास, ठीक है। पहले ए का डॉट होगा बी के साथ और फिर ए का डॉट होगा ए के साथ। ये सिर्फ हमने इस वाले ब्रैकेट को सिंप्लीफाई किया, इसके बाहर मेरे पास में जो भी है उसको एज it is लिख दो, VECTOR ए और इसके बाहर VECTOR फिर से ए। चलिए करते हैं बात, ए डॉट बी जीरो है तो ये हो गया जीरो, ये हो गया जीरो, तो ये आपके सामने क्या होगा, ए डॉट ए कांस्टेंट है, उस कांस्टेंट को बाहर निकाल सकते हो, माइनस मॉड ए स्क्वायर, तो पीछे बचेगा आपके पास में ए क्रॉस, वापिस ए क्रॉस बी।
ठीक है ना, ए क्रॉस और इस ए का क्रॉस प्रोडक्ट होगा बी के साथ। फिर से वही चीज जो पहले की थी, वही क्यों वही डेटा है वही है, तो सब कुछ वैसा ही आएगा। ये टर्म जीरो होगी तो मीन्स वापस ये वाली टर्म ही बचनी है, और वो टर्म बचेगी तो मॉड ए स्क्वायर, और वहाँ से फिर से आएगा आपका पास में कितना, माइनस का mod A square into vector B. इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा minus minus cancel out, mod A की पावर फोर इंटू vector B के इक्विवेलेंट। और ऐसा ऑप्शन आपको दिया हुआ होगा, बिल्कुल दिया है ऑप्शन नंबर थ्री जो कि आपका सही आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको बोला गया है कि ये जो तीन प्लेन है ये इनमें से कौन से दो प्लेन आपके पैरेलल है, ठीक है ना। पैरेलल के बारे में बात करनी हो तो डायरेक्शन रेशियो सेम होना चाहिए और राइट हैंड साइड वाली टर्म सेम नहीं होनी चाहिए। तो देखिए इसमें थ्री आ रहा है, इसमें माइनस फाइव आ रहा है, तो पहला तो दूसरे के साथ नहीं होगा। पहले का तीसरे के साथ देखें तो थ्री बाई टू आ रहा है, फिफ्टीन बाई टेन भी थ्री बाई टू आएगा और ट्वेंटी वन बाई फोर्टीन भी थ्री बाई टू आएगा। तो ये सारी चीजें तो सेम है, और अगर ये चीजें सारी सेम है तो राइट हैंड साइड वाली टर्म सेम नहीं होनी चाहिए। तो nine by five three by two के इक्वल नहीं है, ये बात भी सही है। इसका मतलब ये हो गया कि ये और ये प्लेन आपके दोनों कैसे होंगे, पैरेलल होंगे। P one and P three are the parallel planes, ठीक है। बाकी कोई सा भी केस नहीं होगा, आप सारे चेक कर सकते हैं। क्लियर? तो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। और क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है देखिए हमारा, A plane P meets the coordinate axis A, B and C respectively. The centroid of the triangle is given to be this. Then the equation of the line through this centroid and perpendicular to the plane is. देखिए सबसे पहले प्लेन की इक्वेशन निकालते हैं। उसके लिए आपको देखिए कोऑर्डिनेट एक्सिस पे एक जो ट्रायंगल बन रहा है उसका सेंट्रोइड दिया गया है और that is one comma one comma two. तो देखिए इन कोऑर्डिनेट एक्सिस से अगर आपके सामने एक्स कोऑर्डिनेट वन आ रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे three comma zero comma zero. Y coordinate one आ रहा है मीन्स इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे three zero comma three comma zero और इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे जीरो कॉमा जीरो कॉमा सिक्स। क्यों? क्योंकि देखिए कोऑर्डिनेट एक्सिस से आपके सामने एक्स कोऑर्डिनेट वन आ रहा है तो सिर्फ एक्स एक्सिस से ही आ सकता है, वाई कोऑर्डिनेट वन आ रहा है वो सिर्फ वाई एक्सिस से आ सकता है, और जेड कोऑर्डिनेट टू आ रहा है वो सिर्फ जेड एक्सिस से ही आ सकता है। तो और सेंट्रोइड है तो बाई थ्री से डिवाइड होकर के आएगा, तो इसके three comma zero comma zero, zero three zero और जीरो जीरो सिक्स। यहां से हम इस प्लेन की इक्वेशन लिख सकते हैं, that is x by three plus y by three plus z by six will be equal to one. So plane की इक्वेशन आ जाएगी हमारे सामने two x plus two y plus z will be equal to six.
लेकिन हमें प्लेन की इक्वेशन नहीं पूछी गई, हमें इक्वेशन पूछी गई है इस पॉइंट से पास होने वाली लाइन जो कि इस प्लेन के परपेंडिकुलर है। तो देखिए प्लेन के परपेंडिकुलर है तो इस लाइन के जो डायरेक्शन रेशियो है वो तो वही होंगे जो इसके थे, प्लेन के थे, और प्लेन के कितने थे मेरे पास two comma two comma one, तो इसके डायरेक्शन रेशियो भी two comma two comma one होंगे, और लाइन आपकी one comma one comma two से पास कर रही है, तो ऐसा ऑप्शन आपका कौन सा है, ये वाला x minus one upon two, y minus one upon two और z minus two upon one. Point आपको दिया गया है और डायरेक्शन रेशियो आपको प्लेन के निकालने हैं, वही आपके उस लाइन के होंगे जो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर 14 में आपसे पूछा है कि the shortest distance between the line this and plane this and this is. इसका मतलब क्या हुआ, देखिए जब भी दो प्लेन और एक लाइन के बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछी है, that means in दोनों प्लेन के जो इंटरसेक्शन पॉइंट से जो लाइन होगी वो लाइन और ये जो लाइन है ना, ये दोनों क्या होनी चाहिए, ये दोनों आ, के बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालनी है। ठीक है, अब कैसे निकालेंगे, देखिए ये जो लाइन मिलती है ये दोनों के आ, दोनों प्लेन के इंटरसेक्शन पॉइंट से मिलती है, तो इस लाइन की इक्वेशन निकालने के लिए इसका इंटरसेक्शन प्लेन की इक्वेशन निकाली और वो आएगी x plus y plus z plus one plus lambda time आपके सामने आ जाएगा two x minus y plus z plus three will be equal to zero. अब देखो डिस्टेंस शॉर्टेस्ट तभी होगी जब आप क्या करेंगे, इसके और इसके बीच की क्या करेंगे, परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालेंगे, और इसके और इसके बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या आ, के लिए क्या कंडीशन लगाएंगे, इस लाइन के जो डायरेक्शन रेशियो वो इस साइड में होंगे और प्लेन के जो डायरेक्शन रेशियो होंगे वो इसके परपेंडिकुलर होंगे। मीन्स इन दोनों के जो डायरेक्शन रेशियो होने चाहिए वो कैसे होने चाहिए, परपेंडिकुलर होने चाहिए। ये दोनों का इंटरसेक्शन लाइन है, दोनों का इंटरसेक्शन प्लेन है, ठीक है ना, दोनों प्लेन का इंटरसेक्शन प्लेन, ठीक है ना, उसके आपको क्या करना है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालनी है। तो देखिए लाइन के direction ratio zero minus one one और प्लेन के डायरेक्शन रेशियो यहाँ से आएंगे, तो देखिए एक्स कोऑर्डिनेट तो जीरो हो जाएगा, वाई से आएगा उधर से माइनस वन, यहाँ से आएगा वन माइनस लेमडा, और जेड से आएगा उधर से आपके सामने वन, यहाँ से वन प्लस लेमडा, और ये क्या होना चाहिए आपका जीरो होना चाहिए। तो यहाँ से आ गया आपका lambda plus lambda equal to zero, means lambda की वैल्यू जीरो आ जाएगी। इसका मतलब ये हो गया कि इनका जो इंटरसेक्शन प्लेन होगा ना आपका वो यही होगा। तो आपको क्या करना है, इस लाइन की इस प्लेन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालनी है। इसका मतलब ये हुआ कि इस लाइन के ऊपर जो पॉइंट आपको दिया गया है वन कॉमा वन कॉमा जीरो, ठीक है ना, इस पॉइंट से आपको क्या करना है, इस प्लेन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है, जो आप आराम से कर सकते हो। इसमें पुट करें कीजिए, देखिए वन पुट किया तो कितना आएगा वन, Y को भी वन पुट किया, सो ये भी वन आ जाएगा, और z आपके सामने कितना था, जीरो वन, अच्छा y कितना है, माइनस वन है, वन नहीं, सो यहाँ से आएगा माइनस वन प्लस z कितना है, जीरो, और आपके सामने है वन, और divide by root over a square plus b square plus c square का मॉडुलस। ये आपकी डिस्टेंस आ जाएगी जो कि one upon root three. Third option आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आपको बोला गया है कि क्या बोला गया है, देखते हैं क्या बोला गया है। Let a vector this be obtained by rotating the vector this by an angle 45 degree. देखिए ये VECTOR आपका एक्स वाई प्लेन के अंदर इस VECTOR को 45 डिग्री रोटेट करने से आ रहा है। तो देखिए ये VECTOR कहाँ लाई करेगा आपका, ये VECTOR होगा आपका टू डी प्लेन के अंदर कुछ इस तरीके से, जो एक्स एक्सिस के साथ में 30 डिग्री का एंगल बना रहा है और जिसका मॉडुलस टू है, ठीक है ना। इसका अगर आप देखेंगे तो आपको मिलेगा two cos thirty, two sine thirty से ये VECTOR मिलेगा। अब आपको क्या करना है, हमें इस VECTOR को 45 डिग्री से रोटेट करना है अभी। तो देखिए इसको 45 डिग्री से रोटेट करेंगे तो ये VECTOR यहाँ आ जाएगा और 45 डिग्री से ऐसे रोटेशन हो जाएगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करना है। अब देखिए ये कितना हो जाएगा आपके सामने, ठीक है। तो देखिए रोटेशन होने के बाद में इसका जो मॉडुलस है वो तो टू ही रहेगा, एंगल आपका 45 प्लस 30 हो जाएगा 75 डिग्री के साथ। तो अब इसके कंपोनेंट्स निकालते हैं कि इसके कितने होंगे। तो इसके कंपोनेंट आ जाएंगे आपके सामने two cos seventy five degree, two cos seventy five degree i cap plus two seven two sine seventy five degree j cap. ये इसके कंपोनेंट्स हो जाएंगे। जो आपसे VECTOR बोला गया है ये कौन सा VECTOR है, ये ये वाला VECTOR है। तो यहां से देखिए अल्फा की वैल्यू आ रही है मेरे पास टू कॉस सेवेंटी फाइव डिग्री और बीटा की वैल्यू आ रही है मेरे पास टू साइन सेवेंटी फाइव डिग्री। अब आपसे क्या पूछा गया है, ये कर लिया हमने सारा। अबाउट the origin, origin के अबाउट रोटेट करना था वो कर दिया हमने। इसके आगे है in counter clockwise direction in the first quadrant, then the area of the triangle having vertices alpha beta, zero beta and zero zero. अब आपको क्या करना है, अल्फा बीटा इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट से, जीरो कॉमा बीटा इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट से और जीरो कॉमा जीरो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट से। तो आपको इस ट्रायंगल का एरिया चाहिए। तो इसका एरिया कितना आएगा देखो बच्चों, one by two into base, base इसको ले लेते हैं तो beta there will be two sine seventy five into height, height उसको ले लेते तो ये कितना हो जाएगा alpha, so there will be two, कितना हो जाएगा कॉस 75 डिग्री, एक टू से टू कट जाएगा और ये आ जाएगा sine 75 cos 75 into two, there will be sine 150 degree, जिसकी वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू। तो वन बाई टू आपका क्या होगा, इसका एरिया आएगा। तो आपका जो थर्ड ऑप्शन होगा वो क्या होगा, सही आंसर होगा। क्लियर है? थोड़ा सा VECTOR का प्रॉब्लम था, ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको आराम से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं आगे, next question, that is question number 16। क्या है देखिए, 16 के अंदर आपको दिया है कि for a greater than 0 the feet of perpendicular from the point A and B on the plane this are point this and this, then the length of the line segment CD is equal to। देखिए काफी सारी चीजें हैं, थोड़ा ध्यान से करना। आपको कोई एक पॉइंट दिया है A जिसके कोऑर्डिनेट्स है A comma minus two A comma three. एक दूसरा पॉइंट दिया है B जिसके कोऑर्डिनेट्स है zero comma four comma five, ये पॉइंट B है। इससे प्लेन के ऊपर फुट ऑफ परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। मान लेते हैं कि प्लेन यहाँ पर है, ठीक है, तो ये पॉइंट है मेरा C और ये पॉइंट है मेरा कितना D और ये मेरा क्या है प्लेन, ठीक है ना, फीट ऑफ परपेंडिकुलर से। चलिए इसके लिए आपको पॉइंट C के कोऑर्डिनेट्स दिए zero comma minus A comma minus one. आगे देखते हैं, D के बारे में आपको कुछ नहीं दिया और आपसे पूछा कि सी डी लेंथ क्या होगी। तो सबसे पहला पर्पज हमारा यहाँ से ए निकालने का है, अगर ए आ जाएगा तभी हमारा कुछ काम हो पाएगा, ठीक है। अच्छा, प्लेन आपको इस टाइप का दिया है, मीन्स प्लेन आपका ओरिजिन से पास कर रहा है, मीन्स सिर्फ आपको उसके डायरेक्शन रेशियो चाहिए और प्लेन के डायरेक्शन रेशियो इसी लाइन के करस्पॉन्डिंग होंगे। तो इस लाइन के डायरेक्शन रेशियो कितने आ रहे हैं, उसके डायरेक्शन रेशियो आ रहे हैं आपके a minus two A minus A that is minus A और three minus one that is four. तो ये किसके डायरेक्शन रेशियो है, ये प्लेन के डायरेक्शन रेशियो है और ओरिजिन से पास कर रहा है, तो उसकी इक्वेशन हो जाएगी हमारे सामने A x minus A y plus four z will be equal to zero. इसके अलावा आपका ये जो प्लेन है ये पॉइंट सी से पास भी कर रहा है, तो पॉइंट सी से इसको पास करवा दीजिए। सी से पास करवाएंगे तो ये हो जाएगा जीरो, माइनस ए पुट करेंगे तो a square minus four will be equal to zero. तो यहाँ से ए की दो वैल्यूज आएगी, प्लस टू और माइनस टू। बट क्वेश्चन में आपको दिया गया है I think a greater than zero है, बिल्कुल सबसे पहले ए पॉजिटिव है तो आपको ए की वैल्यू टू लेनी है। तो यहाँ से पॉइंट सी के कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे zero comma minus two comma minus one, ये पॉइंट सी के कोऑर्डिनेट्स है। ऐसे अब आपको पॉइंट डी के कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट करने हैं, तो पॉइंट डी के कोऑर्डिनेट्स कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये वैल्यू आप क्या करें, प्लेन के अंदर पुट कर दें, ठीक है। तो प्लेन की जो इक्वेशन आई थी हमारी, ठीक है, और, और उससे उस पॉइंट से इसके फीट ऑफ परपेंडिकुलर निकालते हैं। तो प्लेन की इक्वेशन क्या आई थी, ए एक्स, तो ए था हमारे पास में कितना, टू, सो प्लेन की इक्वेशन आएगी two x minus a, so minus two y and plus four z will be equal to zero, so x minus y plus two z will be equal to zero. ये प्लेन की इक्वेशन है। तो उस पॉइंट से इसके ऊपर फुट ऑफ परपेंडिकुलर आएगा, देखो x minus zero divide by one, y minus four divide by minus one, z minus five divide by कितना two will be equal to foot of perpendicular, सिर्फ माइनस साइन, पॉइंट को पुट किया जीरो माइनस फोर और टेन, टेन माइनस फोर हो जाएगा six, divide by one plus one plus one that is six. तो देखिए कितना आ रहा है, पॉइंट डी के कोऑर्डिनेट्स आ रहे हैं हमारे पास में, इस वन को इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा माइनस वन, माइनस वन को इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस वन और फोर इधर आकर के ये हो जाएगा फाइव और माइनस टू, फाइव इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा three, minus one comma five comma three और पॉइंट सी ये है, दोनों के बीच की डिस्टेंस निकालनी है, आराम से निकाल सकते हैं। देखिए कितनी आएगी, यहाँ पर देखते हैं, zero minus one that is one plus five plus two seven, there will be forty nine, so ये हो गया फिफ्टी, और three plus one, three plus one four, four से कितना आ जाएगा हमारे पास, थ्री प्लस वन फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो ये आ जाएगा रूट सिक्सटी सिक्स, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन, जो कि सही आंसर है, ठीक है ना। काफी सारी चीजें थी तो आपको थोड़ा सा ध्यान से क्वेश्चन को सॉल्व करना था। चलिए आगे बात करें, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के अंदर आपको बोला गया है कि let alpha be the angle between the line whose direction cosine satisfying this and this condition, then the value of this, तो इसकी वैल्यू क्या होगी। तो चलिए बात करते हैं, पहले निकालते हैं कि क्या आएंगे इसको सेटिस्फाई करने वाले डायरेक्शन जो भी है आपके पास में कोसाइन, ठीक है। तो L square plus M square और माइनस एन स्क्वायर की जगह पे पुट कर दिया हमने क्या, L plus M, so L square plus M square plus two L M, ये कितना है जीरो, तो ये जीरो है तो ये तो कट जाएगा, तो यहां से मिलेगा L इंटू एम का प्रोडक्ट जीरो है। तो देखिए दो केस बनेंगे, या तो L zero होगा या M zero होगा, क्योंकि L और M दोनों जीरो नहीं हो सकते, दोनों जीरो हो गए तो फिर N भी जीरो हो जाएगा और ऐसा पॉसिबल है नहीं। अगर मानते हैं कि L zero है, ठीक है, या M zero है, तो L zero मानते हैं तो M और N दोनों सेम आएंगे, और अगर m zero है तो फिर L और n दोनों सेम आएंगे। अब इसकी वैल्यू क्या आएगी, तो देखिए L square plus M square plus N square one होता है, so two L square will be equal to one, so L equal to आ जाएगा plus minus one by root two. तो देखिए अगर ये केस आता है तो आपके सामने कितना आएगा, अगर प्लस लेते हैं साइन तो one by root two L, L तो जीरो हो गया, एम की value one by root two और एन की वैल्यू भी वन बाई रूट टू क्योंकि दोनों सेम है, और या फिर नेगेटिव वाले हो जाएंगे दोनों। अगर एल और एन सेम आते हैं तो यहां से आएगा आपके सामने एल और एन, तो एम जीरो है so one by root two zero और वन बाई रूट टू, ठीक है। या फिर आप नेगेटिव वाले ले सकते हो, ठीक है, नेगेटिव वाले लोगे तो यहाँ पर आ जाएगा zero minus one by root two minus one by root two, ऐसे यहाँ पर आ जाएगा minus one by root two zero और minus one by root two. तो कॉस अल्फा क्या होगा, इन दोनों के बीच का एंगल, तो किसी एक पेयर से एंगल निकालते हैं, देखते हैं कितना आएगा, इसको और इसको यूज करते हैं, देखते हैं कि एंगल कितना आ रहा है। तो कॉस थीटा की वैल्यू आएगी आपकी, cos theta will be equal to, अगर एंगल थीटा मान ले तो पहली टर्म जीरो, दूसरी टर्म जीरो और तीसरी टर्म आ जाएगी आपकी वन बाई टू, ठीक है। और कॉस थीटा अगर वन बाई टू है तो थीटा कितना आ गया आपका सिक्सटी डिग्री, ठीक है ना। थीटा सिक्सटी डिग्री है तो जब आप यहाँ पे पुट करेंगे तो L square plus M square की वैल्यू नहीं, कॉस साइन की पावर फोर प्लस कॉस की power four, root three by two का square plus root three by two की पावर फोर, तो ऊपर तो आएगा नाइन बाई सिक्सटीन और यहाँ पर आएगा one by sixteen, so ten upon sixteen आपका आंसर होगा, तो जो कि आपका थर्ड ऑप्शन दिया गया है जो कि आपका सही आंसर होगा, that is five by eight. Clear है? चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, और क्वेश्चन नंबर एटीन का सॉल्यूशन देखते हैं। The equation of the line through the point zero comma one comma two. देखिए इस पॉइंट से पास करनी चाहिए आपकी line and perpendicular to this line, और उस लाइन के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। तो एक तरीका तो देखिए आप इसको डायरेक्ट देख सकते हो, ठीक है ना, जीरो वन और टू से पास होने वाली लाइंस कौन सी है, तो वो तो तीनों है। उसके साथ में परपेंडिकुलर कौन सी है, तो एक बार डॉट प्रोडक्ट करके देख लो। जैसे पहले को करते हो तो कितना आ रहा है, there will be minus six, four into three twelve, और there will be three into minus two minus six. तो एक तो पहले में आ रहा है परपेंडिकुलर। जीरो वन टू से पास कर ही रही है सारी, इसको चेक करते हैं, three into two six, four into three twelve, और यहाँ पर आ जाएगा माइनस सिक्स, तो ये जीरो नहीं होगा, नॉट इक्वल टू जीरो। ऐसे आप तीसरे में चेक करेंगे, six minus twelve minus six, ये भी नहीं होगा।
लास्ट में चेक करेंगे six plus twelve plus six, ये भी नहीं होगा, क्योंकि देखिए परपेंडिकुलर तो कोई एक ही हो सकती है ना, क्यों, क्योंकि देख सारी लाइंस zero comma one comma two से पास कर रही है, तो परपेंडिकुलर फिर तो कोई एक ही हो पाएगी, और वो आपका पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बाकी आप चाहो तो निकाल सकते हो। देखो निकालने का भी तरीका आपको करना क्या है, ये जो लाइन दे रखी है ना, इसके ऊपर एक आर्बिट्री पॉइंट मानना है P, ठीक है, और आपकी ये जो लाइन है वो जो पॉइंट है zero comma one comma two, ठीक है ना, इन दोनों को ज्वाइन करने वाली आ, कर, करने वाला जो VECTOR होगा या जो इसके जो डायरेक्शन रेशियो होंगे वो इस लाइन के साथ में क्या होंगे, परपेंडिकुलर होंगे। क्यों? क्योंकि आपको बोला गया है कि this is the perpendicular to this line, ठीक है, तो इसके डायरेक्शन रेशियो और इसके डायरेक्शन रेशियो, उससे आपको पॉइंट P के कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे। जब पॉइंट P के कोऑर्डिनेट्स मिल जाए तो वापस आप zero comma one comma two है ही आपके पास, P के कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे, तो इसके डायरेक्शन रेशियो निकाल सकते हो, पॉइंट आपको दिया गया है, तो इस तरीके से आपका जो पहला ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 19 क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर 19 में आपसे क्या पूछा है, देखते हैं। 19 में आपको बोला है लेट ए एंड बी, ये दो VECTOR हैं, और r cross A equal to B cross R, और इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो अल्फा प्लस मोड आर का होल स्क्वायर क्या होगा। देखिए ऐसा क्वेश्चन हमने एक पीछे किया, बिल्कुल वैसे ही करना है। इसको आप इधर लेके आएंगे तो उसको आर क्रॉस बी लिखेंगे तो इस बार वो बन जाएगा r cross A plus B बन जाएगा। क्यों? क्योंकि पहले आपको उसको माइनस साइन आ जाएगा, जैसे उसको आर क्रॉस बी रखोगे और इधर आकर के प्लस हो जाएगा। इसका मतलब इस बार आर जो होगा वो किसके पैरेलल होगा, lambda time A plus B के पैरेलल होगा। बस इतना सा फर्क है, बाकी बिल्कुल सेम वैसे ही करना है जैसे हमने एक पीछे क्वेश्चन किया था। देख लेते हैं दोबारा, i plus two i three i, so lambda time three i cap, two j plus minus three j, there will be minus j cap, minus three k cap plus five k cap, so there will be two k cap. ठीक है, ये आपके पास में आर VECTOR आ जाएगा, और जैसे ही आर VECTOR आ जाए तो आप दोनों के साथ में डॉट प्रोडक्ट कीजिए, एक बार आपको लैम्डा मिलेगा और एक बार से आपको आर मिलेगा और आपका आंसर आ जाएगा आराम से। चलिए चेक करते हैं, पहले के साथ में डॉट प्रोडक्ट करेंगे, देखिए लैम्डा तो बाहर रहेगा, सो थ्री अल्फा, साथ में यहाँ पर आएगा आपके पास में two into this minus two और one into plus two, so there will be plus two will be equal to three, तो ये कट जाएगा, थ्री से थ्री कट जाएगा, सो लैम्डा इंटू अल्फा की वैल्यू वन आ जाएगी। ऐसे दूसरे में करना है, इसका इसके साथ में डॉट प्रोडक्ट, तो लैम्डा तो फिर से बाहर रहेगा, three into two six minus five into j, so there will be minus five और minus alpha plus two, so there will be minus two alpha will be equal to minus one. ठीक है, इसको सॉल्व कर लीजिए, लैम्डा की जगह वन अपॉन आर पुट कर दीजिए। ठीक है, तो ये बनेगा देखिए six minus five one minus two alpha और लैम्डा की जगह पे Alpha will be equal to minus one. So one minus two alpha will be equal to minus alpha. So यहाँ से अल्फा की वैल्यू आ गई मेरे पास कितनी, ये उधर चला गया, अल्फा वन आ गया। अल्फा वन आ गया तो लेमडा भी वन आ जाएगा, और लेमडा वन आ जाएगा तो यहाँ से आपको VECTOR आर मिल जाएगा। There will be three i cap minus j cap plus two k cap. आपसे क्या पूछा है, अल्फा प्लस मॉड आर का होल स्क्वायर। सो अल्फा तो था वन और इसका होल स्क्वायर आ जाएगा nine plus one plus four, कितना हो जाएगा नाइन टेन फोर्टीन और वन फिफ्टीन। आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो क्या है यहाँ पर सही आंसर। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में आपसे बोला गया है कि the equation of the plane passing through this and perpendicular to plane this and this. तो देखिए उन दोनों के परपेंडिकुलर होना चाहिए, तो उन दोनों के जो क्रॉस प्रोडक्ट्स है आपके सामने उसको उसके डायरेक्शन रेशियोज मिल जाएंगे। ए बी सी देखिए थ्री वन कॉमा माइनस टू और two comma minus five comma minus one. ठीक है ना, आपको दो, दो इक्वेशन मिलेगी और दोनों का जब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो यहाँ से उसके डायरेक्शन रेशियोज मिल जाएंगे। देखिए कितना आएगा, A divide by minus one minus ten, there will be minus eleven, बिल्कुल। B divide by this and this minus three plus four, there will be one, so there will be minus one. और C divide by this and this minus fifteen minus two, there will be minus seventeen. सब में नेगेटिव साइन है, सबको पॉजिटिव कर दीजिए। इलेवन वन और सेवनटीन ये आपके क्या होंगे, डायरेक्शन रेशियोज होंगे, और ये डायरेक्शन रेशियो और इस पॉइंट से पास कर रहा है तो ये डायरेक्शन रेशियो सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन में दिए गए हैं, that is option number three, जो कि आपका सही आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करें। नेक्स्ट है हमारे पास में देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में आपको पूछा है कि the distance of the point this from the point of intersection of the line this and the plane this. देखिए लाइन और प्लेन का इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना है तो क्या करना है, देखिए इसके ऊपर एक पॉइंट लें और उसके अंदर पॉइंट होगा आर प्लस थ्री, इधर आएगा टू आर प्लस फोर और इधर आएगा आपके सामने टू आर प्लस फाइव. ये इस लाइन के ऊपर एक पॉइंट है। इस लाइन, ये लाइन जब इस प्लेन को इंटरसेक्ट करेगी, ठीक है, तो ये पॉइंट आपका इस प्लेन को सेटिस्फाई करेगा r plus two r plus two r, क्यों x plus y plus z करना है, चार तीन सात और पाँच बारह बराबर सत्रह।
कितना आएगा बच्चों, five R will be equal to five, तो आर की वैल्यू वन आ गई। आर की वैल्यू वन आ जाएगी तो ये पॉइंट आ जाएगा फोर सिक्स और सेवन। पॉइंट मिल गया फोर सिक्स सेवन। तो आपकी इसकी वन वन नाइन से दूरी निकालनी है, डिस्टेंस देखिए कितनी आएगी, four minus one nine, three का one minus six twenty five और nine minus seven four, so twenty nine plus nine root thirty eight आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, जो कि आपका कौन से ऑप्शन में है, फर्स्ट ऑप्शन में। तो यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। क्लियर है सभी को? इसी तरीके से आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं वन बाई वन। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, देखिए कैसे सोल्व होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में आपको दिया है कि the vector equation of the plane passing through the intersection of this and this, इन दोनों के इंटरसेक्शन से पास होने वाला equation of the plane and the point one comma zero comma two और उसकी VECTOR इक्वेशन निकालनी है। चलिए थोड़ा सा VECTOR में हमें कम समझ में आता है तो हम क्या करते हैं, इसको उसमें कन्वर्ट कर लेते हैं। आर मान लेते हैं x i k plus y j k plus z k cap, r will be equal to x i k plus y j k plus z k cap. देखते हैं इसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो वन आना चाहिए, तो एक प्लेन की इक्वेशन तो मिलेगी x plus y plus z equal to one, और दूसरी इक्वेशन आएगी x minus two y z होगा नहीं इक्वल टू माइनस टू। ये दो प्लेन है, ठीक है। The vector equation of the plane passing through the intersection of this plane and this plane, तो इन दोनों के इंटरसेक्शन पॉइंट से पास होने वाला प्लेन क्या होगा, x plus y plus z minus one plus lambda time x minus two y minus two will be equal to zero. ठीक है, अब आगे क्या करना है, आप ये प्लेन आपका वन कॉमा जीरो कॉमा टू से भी पास करना चाहिए, तो वन प्लस जीरो प्लस टू ये कट जाएगा टू प्लस लैम्डा टाइम यहाँ पुट करेंगे तो वन ये zero minus two will be equal to zero. So यहाँ से लैम्डा की वैल्यू आ गई टू। लैम्डा की वैल्यू टू पुट करो, देखो देखिए कौन सा ऑप्शन मिल रहा है आपको। जैसे देखिए लैम्डा की वैल्यू टू पुट करेंगे, two x plus x, so there will be three x. इसी के साथ में यहाँ पर टू पुट करेंगे तो minus four plus one, so ये कितना हो जाएगा, लैम्डा की वैल्यू टू ही आ रही है ना, एक बार चेक करें, x plus y plus z one, x minus two y equal to minus two, तो ये इधर आकर के प्लस टू बनेगा, गलती मत करो, ठीक है, प्लस टू बनेगा, x minus two y plus two. इसमें पुट किया हमने one zero two, one put किया, वन से one cancel out, two plus lambda, इसमें पुट किया वन जीरो टू, सो ये बनेगा one plus two, one y zero, तो वन प्लस टू थ्री, सो ये बनेगा थ्री लैम्डा।
वन प्लस टू, तो यहाँ से लेमडा की वैल्यू मिलेगी हमें माइनस टू बाई थ्री। देखिए जब इसमें पुट करेंगे माइनस टू बाई थ्री तो हमारी इक्वेशन आएगी माइनस टू, इधर से three x, so three x minus two x, इधर से थ्री वाई, उधर से प्लस फोर वाई बन जाएगा, so three y plus four y, क्योंकि माइनस साइन था वहां पर। इधर से थ्री जेड और उधर से कितना था, क्या पुट किया था, माइनस टू, हाँ तो जेड तो है नहीं वहां पे, तो सिर्फ इधर से ही आएगा, so there will be three z, और साथ में इधर आएगा माइनस थ्री और उधर आएगा minus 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 four, so equal to में चला जाएगा सेवन। तो हमें इक्वेशन मिलेगा x plus seven y plus three z will be equal to seven. अब इसको वापस VECTOR में कन्वर्ट करना है तो एक्स वाई जेड को i cap j cap k cap में पुट कर दें तो ये बन जाएगा r dot i cap plus seven j cap plus three k cap, और ये किसके इक्वल होगा, सेवन के इक्वल। ये इसकी VECTOR इक्वेशन हो जाएगी। ठीक है, ऐसा ऑप्शन कौन सा है हमारा, सेकंड ऑप्शन, जो कि सही आंसर है। क्लियर है। इसी के साथ आपके जो भी सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस आए थे इस पेपर के अंदर, इन दोनों चैप्टर से रिलेटेड, वो सारे क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो गए हैं। आगे हम बात करते हैं इसमें कि जो इंटीजर टाइप के जो क्वेश्चंस आए थे उनको किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं इंटीजर टाइप क्वेश्चंस। तो देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है let lambda be an integer, if the shortest distance between the line this and this will be this, then find the value of mod lambda क्या होगी। सो, चलिए बात करते हैं। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने के लिए सबसे पहले वही देखिए, इनको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट करते हैं पहले तो लाइंस को, ठीक है ना, अभी स्टैंडर्ड में नहीं है। इस पहली लाइन को लिखा x minus lambda divide by one, यहाँ से टू कॉमन लिया तो ये बनेगा y minus one by two, और जो टू कॉमन लिया था उसको ले आए नीचे, और इधर से आपका माइनस का टू कॉमन लिया, so z minus zero divide by minus one by two लिखा इसको। ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्मेट है। इसके अंदर नीचे जो है उसको फ्रैक्शन को आप कन्वर्ट कर सकते हो। सो सबको टू से मल्टीप्लाई कर दिया, सो यहाँ पर टू आ गया, y minus one by two divide by one और z minus zero divide by minus one. ये आपकी स्टैंडर्ड फॉर्मेट में पूरी लाइन कन्वर्ट हो गई। ऐसे दूसरी वाली को करेंगे, दूसरी वाली वैसे कन्वर्टेड है सीधी, x minus zero divide by one, y plus two lambda divide by कितना है, नीचे कुछ नहीं है, सो अगेन वन, और इसमें आ जाएगा z minus lambda divide by नीचे फिर से आपके पास वन, ठीक है, इसमें वन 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 है सब जगह पे। अब देखिए इसके बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस मीन्स अगेन ये दोनों स्क्यू लाइंस होगी जैसे हमने पहले किया था, ठीक है ना, एक लाइन ऐसी और एक लाइन ऐसी। ये दो पॉइंट जो लाइन के ऊपर हमें गिवन है वहां से हम ये VECTOR निकालेंगे। ये पॉइंट क्या है, पहले पे है देखिए lambda one by two comma zero, lambda one by two comma zero, ठीक है ना, ये पहली लाइन पे है। दूसरी वाली लाइन पे कितना होगा देखिए, दूसरी वाली लाइन पे है zero minus two lambda और साथ में आएगा लैम्डा, ठीक है। तो एक तो ये VECTOR है और दूसरा VECTOR हम लेंगे B one cross B two, ठीक है, पहले भी हमने बात की थी इसके। और बी वन और बी टू क्या है, इनके डायरेक्शन रेशियोज, एक आपके सामने यहाँ से बनेगा इस वाले से और एक आपके पास में बी टू VECTOR यहाँ से बनेगा। और इसका इसके ऊपर डॉट प्रोडक्ट निकालना है, मीन्स इसका डॉट प्रोडक्ट इसके साथ में कितना होगा या इसका इसके ऊपर प्रोजेक्शन आपके पास में इसके इक्वल होगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के इक्वल। तो पहले हम देखिए इससे सॉल्व करके और वैल्यू निकाल लेते हैं B one cross B two. तो वो देखिए कितना आएगा, आई जे के, ठीक है ना, टू वन माइनस वन और यहाँ पर सब जगह पे वन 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 है, ठीक है। तो देखते देखिए इसकी शायद अब हमें जरूरत नहीं क्योंकि पॉइंट्स को हमने उधर लिख लिया है, तो इसको मिटा देते हैं। देखिए हाँ, देखते कितना आएगा। देखिए one plus one there will be two I cap, इधर से आएगा वन प्लस वन कर लिया, two plus one there will be three J cap, लेकिन माइनस का हो जाएगा, और इधर आएगा two minus one there will be K cap. तो इसका आपको क्या करना है, डॉट प्रोडक्ट करना है किसके साथ, उस VECTOR के साथ जो उन दोनों से आएगा, जो आएगा आपका लैम्डा आई कैप। इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट किया, so one by two plus two lambda J cap plus two lambda J cap और zero minus lambda K cap, so minus lambda K cap, और डिवाइड बाई इस पहले का मॉडुलस भी आएगा, there will be four plus one plus nine, there will be root fourteen, और ये किसके इक्वल होना चाहिए, ये जो आपको डिस्टेंस दी है कितनी दी है, root seven upon two root two. अब आप यहाँ से आराम से सॉल्व करके लैम्डा निकाल सकते हो, बस ये फॉर्मूला यूज करना था आपको प्रोजेक्शन का। देखते हैं कितना आएगा, टू लैम्डा ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ से आएगा माइनस का थ्री बाई टू और साथ में आएगा माइनस का सिक्स लैम्डा और यहाँ से आएगा माइनस का लैम्डा डिवाइड बाई, या इसको उधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, fourteen into seven, seven into seven seven into root two से रूट टू कट जाएगा, डिवाइड बाई टू। तो देखिए कितना आ रहा है, एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर आएगा फोर, इधर आएगा छः और एक सात, सात माइनस चार minus seven plus four, so minus three lambda, और इधर आएगा माइनस थ्री और इसका मॉडुलस आपको दिया है कितना, टू से टू कट जाएगा, so there will be equal to seven. So इसके अंदर आपको देखना है कि लैम्डा की वैल्यू ऐसी क्या पुट करें कि हमारे पास में वो आ जाए। तो एक बार थोड़ा सा हम इसको चेक कर लेते हैं कैलकुलेशन, ये तो ठीक लग रहा है, two I cap one plus one two, और इधर से आएगा आपके सामने कितना, two plus one minus three J cap और टू प्लस वन के कैप। उधर वाली कैलकुलेशन देख ले, lambda minus zero lambda one by two plus two lambda और साथ में आएगा हमारे सामने माइनस सिक्स, ठीक है, और उधर से आएगा zero minus lambda, there will be zero minus lambda, there will be minus lambda k cap. इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, so two lambda minus three by two minus three into two minus six lambda और माइनस लेमडा, तो ये हुआ minus six plus one minus seven और साथ में आएगा कितना टू, तो माइनस सेवन और अच्छा हाँ यहाँ गड़बड़ कर दी ना, minus seven lambda plus two lambda कितना होगा minus five lambda into two, so ये होगा आपका माइनस का ten lambda minus three will be equal to seven. तो देखिए ये सेवन कब आएगा, ठीक है, तो ये सेवन आएगा जब लेमडा कितना हो जाएगा माइनस वन होगा, ठीक है ना। एक वैल्यू और भी आएगी लेकिन वो फ्रैक्शन में आएगी क्योंकि आपको बोला है कि लेमडा इंटीजर है, तो lambda equal to minus one, और इसके मॉडुलस की बात करें तो इसका आंसर आ जाएगा आपका वन, जो कि आपका सही आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में आपको बोला गया है कि let a plane P contain two line, एक प्लेन है जो इन दोनों लाइन को कंटेन कर रहा है, ठीक है। If Q alpha beta gamma is the foot of the perpendicular drawn from point M to P, then three plus alpha plus beta plus gamma equals. तो देखिए फिर से सबसे पहले हमें प्लेन P निकालना पड़ेगा, और P कैसे निकालेंगे, देखिए प्लेन P इन दोनों लाइन को कंटेन कर रहा है, मीन्स प्लेन के अंदर जो पॉइंट आपको है वो तो किसी भी लाइन का एक पॉइंट ले लीजिए, तो one comma zero comma zero ये पॉइंट आपको दिया गया है। साथ में क्योंकि वो इन दोनों लाइन को कंटेन कर रहा है, मीन्स इन दोनों ये जो दो, इस दोनों लाइन की जो डायरेक्शन होगी उससे इस प्लेन की डायरेक्शन परपेंडिकुलर होगी, तो परपेंडिकुलर है तो उसके जो डायरेक्शन रेशियो आएंगे वो किससे आ जाएंगे, आई जे के वन वन जीरो और जीरो वन और माइनस वन से, ठीक है ना। इसके क्रॉस प्रोडक्ट से प्लेन के डायरेक्शन रेशियोज आ जाएंगे। मान लेते हैं कि चलिए ए बी सी के फॉर्मेट में अल्फा बीटा गामा है ना, हाँ तो ए बी सी के फॉर्मेट में सीधे कर लेते हैं। देखिए कितना आएगा, A upon minus one will be equal to B upon, यहां से कितना आएगा अगेन माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, सी अपॉन सी में कितना आएगा देखिए वन आ जाएगा, सो माइनस वन वन और वन, तो ये प्लेन के डायरेक्शन रेशियो हो गए, और plane one comma zero comma zero से पास कर रहा है तो हमारी इक्वेशन आ जाएगी minus one x minus one, फिर plus one y minus zero plus one z minus zero equal to zero. तो हमें इक्वेशन मिलेगी देखिए minus x plus y plus z plus one will be equal to zero. अब हमें क्या बोला गया है कि इस प्लेन के ऊपर इस पॉइंट से फुट ऑफ परपेंडिकुलर हमारा क्या है अल्फा बीटा गामा, तो हमें वो निकालना है अल्फा बीटा और गामा। तो चलिए बात करते हैं इससे। अगर हम फुट ऑफ परपेंडिकुलर की अगर बात करें, ठीक है, तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर जो हमारा आ रहा है, ठीक है ना, एक बार कैलकुलेशंस देख लें वापिस, ठीक है, ठीक है, मेरे हिसाब से one one zero zero one minus one ठीक है, यहाँ से आएगा माइनस वन जीरो, यहाँ से भी आएगा माइनस वन जीरो, लेकिन प्लस वन हो जाएगा, और ये आ जाएगा one minus zero that is one. ठीक लग रहा है, चलिए देखते हैं। एक्स माइनस वन या अल्फा ले लो सीधा, alpha minus one divide by minus one equal to, next कितना आएगा, beta minus zero divide by one, next आएगा gamma minus zero divide by gamma minus one divide by one will be equal to foot of perpendicular, तो सीधा माइनस साइन, ये पॉइंट इसमें पुट करेंगे, पुट करेंगे तो आएगा माइनस वन से प्लस वन कट जाएगा, जीरो, there will be one, और डिवाइड बाई तीनों का sum there will be one by three. So देखिए अल्फा कितना आ रहा है, अल्फा की वैल्यू आ रही है मेरे पास में, ये माइनस साइन उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, so one by three plus one, so there will be five by three. Beta आएगा मेरे सामने, देखिए कितना, ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, सो बीटा की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन बाई थ्री, और गामा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, गामा की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास में one minus one by three, यही आएगी, बिल्कुल यही आएगी। तीनों का सम करना है, सो सम आएगा फाइव माइनस वन और वहां से कितना आएगा plus two, so five six seven minus one, so there will be, एक सेकेंड पहले वाला फोर बाई थ्री होगा, ठीक है, four by three, four plus six minus one, so there will be five by three, और थ्री से इधर मल्टीप्लाई करना ही है alpha plus beta plus gamma को, तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो कितना आ जाएगा, वो आपका फाइव आ जाएगा, जो कि सही आंसर होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा कि इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो इसका आंसर आएगा आपका जीरो कॉमा जीरो फाइव। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपका VECTOR से है। वापस हमें ये निकालना है, तो देखिए तीन चीजें हैं लेकिन हम एक निकालते हैं और फिर देखते हैं कि सिमेट्रिसिटी से हमें क्या दिखाई दे रहा है, तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए पहले दूर वाले के साथ dot product I dot I, I dot I cap into A vector minus I dot A vector into I. देखिए कितना आएगा, I dot I तो वन होता हो जाएगा, तो A vector as it is आ जाएगा two I cap plus J cap plus two K cap, और माइनस I dot A, देखिए इसका ए के साथ में, इस ए को आई के साथ में डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो सिर्फ टू आएगा, तो माइनस का टू आई। अब देखिए इसी फॉर्मेट में रखना है अपने को, ठीक है। देखिए पहली बार में ये आया जब यहाँ पर मेरे पास में क्या था, आई के साथ में था। अब देखिए जब जे के साथ में करूंगा तो क्या होगा, सब कुछ ऐसे ही आएगा, ठीक है। यहाँ पर जो टू आई आया था, क्योंकि ये तो पूरा VECTOR एज it is है तो उसमें भी एज it is आना चाहिए, क्योंकि जैसा है सिमेट्रिसिटी से वैसा, ठीक है। तो ये तो जैसा है वैसा का वैसा रहेगा VECTOR.
टू आई कैप, या एक काम करें इसको सिंप्लीफाई कर ले तो टू आई कट जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा J cap plus two K cap का मॉडुलस का स्क्वायर। अब पहले में देखिए आई गायब हो गया तो दूसरे में जे गायब होगा, सीधी सी बात है, तो यहाँ बचेगा two I cap plus two K cap का ऑल स्क्वायर, और यहाँ पर के गायब होगा तो यहाँ बचेगा two I cap plus J cap के मॉडुलस का स्क्वायर। इसका मॉडुलस आएगा रूट फाइव, उसका स्क्वायर फाइव, इसका फोर प्लस फोर एट और उसका वापस फाइव, सबका सम करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा that is eighteen, जो कि आपका करेक्ट आंसर है। इसकी वैल्यू पूछी है तो इसका सम आएगा आपका एटीन। क्लियर? तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है हमारा, ठीक है। The equation of the plane P passing through the intersection of the plane this and this. देखिए दोनों के इंटरसेक्शन से पास होने वाला प्लेन निकालना है, तो कैसे निकालते हैं, x plus four y plus नहीं minus z plus seven plus lambda time कितना आ जाएगा, three x plus y plus five z minus eight will be equal to zero. ये इन दोनों प्लेन के इंटरसेक्शन पॉइंट से पास होने वाला प्लेन होगा, जो कि आपको इसके इक्विवेलेंट दिया है। तो देखिए सीधी सी बात है कि कोएफिशिएंट्स का रेशियो सेम होगा, क्योंकि आइडेंटिकल तो है नहीं, कांस्टेंट टर्म जैसे इधर कुछ आ रही है उधर कुछ आ रही है, ठीक है। तो यहाँ से कितना आएगा देखिए, x का कोएफिशिएंट है वन प्लस थ्री लैम्डा और उधर कितना है हमारे पास a इक्वल टू y का coefficient four plus lambda divide by b, constant term बात करें माइनस जेड था वहां पे बिल्कुल, so minus one plus five lambda divide by six, और कांस्टेंट टर्म देखिए सेवन माइनस एट लैम्डा, ये इस साइड है, फिफ्टीन को भी इधर लाएंगे तो ये होगा माइनस फिफ्टीन। ये सारी चीजें एक दूसरे के इक्वल होनी चाहिए। अगर ये इक्वल है तो यहां से देखिए हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे करेंगे, सबसे पहले इसको इसके इक्वल करके यहाँ से लैम्डा निकालते हैं। देखिए यहाँ से ये जाएगा टू टाइम, ये जाएगा आपका five time, five minus five इधर मल्टीप्लाई होगा तो plus five minus twenty five lambda equal to fourteen minus eight into two sixteen lambda. इसको उधर ले गए तो ये हो गया नाइन लैम्डा, और फोर्टीन को इधर ले आए तो ये बन गया माइनस का नाइन, तो यहाँ से लैम्डा की वैल्यू आ गई माइनस वन, ठीक है ना। फोर्टीन इधर आएगा तो माइनस नाइन, ये उधर जाएगा तो प्लस नाइन लैम्डा, बिल्कुल लैम्डा की वैल्यू माइनस वन। तो ये जो क्वांटिटी है दोनों सेम है एक दूसरे के, इसके अंदर लैम्डा को अगर माइनस वन पुट कर दें तो seven plus eight fifteen, fifteen by minus fifteen equal to में आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ से देखिए हम ए और बी की वैल्यूज निकाल सकते हैं। पहले हमें ए और बी ही निकालना है, उसके बाद में आगे बात करेंगे। तो एक बार यहाँ भी पुट करके देख ले, यही आ रहा है minus five minus one, there will be minus six divide by plus six, Minus six divide by plus six कितना हो जाएगा, माइनस वन, बिल्कुल सही है। तो यहाँ से देखते हैं ए कितना आएगा, one minus three divide by A will be equal to minus one, तो माइनस टू माइनस माइनस चला जाएगा, so A will be equal to two. यहाँ से देखते हैं four minus one three by B will be equal to minus one, so B की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस थ्री। ए टू है, बी माइनस थ्री है और लेमडा हम निकाल चुके हैं, ठीक है, सारी चीजें आ गई। हमें चाहिए क्या, the distance of the point this from the P. चलिए हमें ए और बी की तो जरूरत ही नहीं थी, हमने ऐसे फालतू में निकाला। लेमडा से हमें प्लेन मिल जाएगा और प्लेन से डिस्टेंस निकाल लेंगे। तो लेमडा की वैल्यू माइनस वन यहाँ पुट करते हैं तो देखिए हमें कितना मिलने वाला है। यहाँ से, यहाँ से आपको मिलेगा माइनस वन पुट करते ही x minus three x there will be minus two x, four y minus y so there will be plus three y, और minus z minus five z there will be minus six z, और साथ में आएगा seven plus eight so there will be fifteen. देखिए इसमें क्या करना है आपको, three comma two comma minus one से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालनी है। कौन से पॉइंट से, three comma two comma minus one. So देखिए इसमें पुट करते हैं तो यहां से आएगा माइनस सिक्स, टू पुट करेंगे तो plus six, minus one put करेंगे तो प्लस सिक्स, फिफ्टीन और divide by root over four plus nine plus thirty six. ऊपर सिक्स से सिक्स कट के ये बचेगा ट्वेंटी वन और नीचे सेवन, और आपका आंसर आ जाएगा फाइनली जीरो थ्री। ये जो कि आपका सही आंसर होगा, ठीक है। जो क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि इस पॉइंट की प्लेन पी से डिस्टेंस क्या होगी, तो ये प्लेन पी होगा आपका, जो हमने निकाला इधर से लेमडा निकाल के, और यहां से फिर हमने क्या किया, अपनी डिस्टेंस निकाल ली, that is zero three. Clear. चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। देखिए क्या है, देखिए फिर से VECTOR से है, आराम से कर सकते हैं हम लोग। वेक्टर्स के क्वेश्चन बड़े इजीली सॉल्व होते हैं, इजीली तो नहीं होते, मेहनत तो करनी होती है हर क्वेश्चन में। ए VECTOR का मॉड दिया है, बी का और सी का, ठीक है ना। ये टू है, ये फोर है, ठीक है ना, ये एंड है मतलब एक साथ में है ना। VECTOR सी का मॉड फोर दिया है। यदि projection of B on A is equal to the projection of C on A, तो प्रोजेक्शन ऑफ बी, बी का प्रोजेक्शन किसके ऊपर, ए पे, तो A divide by mod A भी आएगा, that is to. ये बराबर है किसके, projection of B on A is equal to the projection of C on A, C का ए के ऊपर प्रोजेक्शन और ए का मॉड आएगा फिर से, that means B dot A और सी डॉट ए दोनों बराबर है। साथ में दिया है A and B is perpendicular, means A dot B कितना होगा आपका, जीरो होगा। If A and B is perpendicular to C, अच्छा ए एंड बी दोनों सी के परपेंडिकुलर है, मीन्स ए डॉट बी भी जीरो है आपका, और साथ में ए डॉट सी भी क्या है, B is perpendicular to C, अच्छा B is perpendicular to C है, सॉरी ए और बी नहीं, B is perpendicular to C, so B dot C क्या होगा आपका, जीरो होगा। चलिए उसकी वैल्यू पूछी है तो उसका स्क्वायर निकालते हैं पहले, A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होगा, A plus B minus C, बिल्कुल माइनस सी, तो ये होगा A plus B minus C dot A plus B minus C. देखिए कितना आएगा, सबसे पहले आएगा A dot A, mod A का whole square that is four, plus A dot B, A dot B, A dot B है, कुछ पता नहीं हमें, आगे बात करेंगे। A dot C, A dot C, A dot C है, माइनस ए डॉट सी, देखिए दोनों बराबर है तो कट जाएंगे, A dot B minus A dot C कितना हो जाएगा, जीरो। अब बी का करते हैं, B dot A, B dot A, फिर B dot B mod B का स्क्वायर जो कि कितना है सिक्सटीन, प्लस, प्लस नहीं माइनस बी डॉट सी जो कि जीरो दिया है तो इसकी वैल्यू जीरो पुट कर दो, minus C dot A, minus C dot A, वापस देखिए इससे ये कट जाएगा क्योंकि दोनों का डिफरेंस कैसा है, इक्वल। सी डॉट बी फिर से जीरो और minus minus plus mod C का square, there will be again sixteen. तो कितना आया हमारे को, sixteen plus sixteen thirty two plus four thirty six, तो इसका स्क्वायर की वैल्यू आ रही है थर्टी सिक्स, किसके, mod A plus B minus C का होल स्क्वायर, और ये थर्टी सिक्स है तो इसके मॉडुलस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, मॉड और A plus B plus B minus C will be equal to thirty six का रूट जो कि आएगा सिक्स, और हम अपना आंसर लिखेंगे जीरो कॉमा सिक्स से। क्लियर है, ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। सो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट क्या है, देखिए हमारा तीन VECTOR दिए हमें A B C such that A dot B one, B dot C minus three, तो ये निकालना है। तो देखिए सबसे पहले तो आप में ये निकालने के लिए तीन VECTOR की जरूरत है और उसमें कुछ आर्बिट्री कॉन्स्टेंट्स है उनकी वैल्यूज निकालनी है। तो बात करते हैं उनकी वैल्यूज के बारे में, ठीक है। सो ए डॉट बी वन दिया है तो पहले ए और डी, ए और बी का डॉट प्रोडक्ट करते हैं। देखिए कितना आएगा, alpha into minus beta, so यहां से आएगा आपका माइनस का अल्फा बीटा, ठीक है। इसके साथ में आ, इसका इसके साथ में करेंगे तो भी आएगा माइनस का अल्फा बीटा, और यहां से आएगा माइनस का थ्री, और इक्वल टू में आपको दिया है वन। तो यहां से क्या आया, minus two alpha beta will be equal to आपके सामने आ जाएगा फोर। सो अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू आ गई माइनस टू।
इसके अलावा आपको एक कंडीशन दी है B dot C will be equal to minus three, इससे देखिए कितना मिलेगा, minus beta plus two alpha और साथ में कितना आ जाएगा, के का के के साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो वन आएगा, so that will be equal to कितना हो जाएगा, माइनस थ्री। तो देखिए हमें यहां से कितना मिलेगा, यहां से मिलेगा two alpha minus beta will be equal to, या इसको इधर ले आए तो plus four will be equal to zero. तो देखिए हमारे पास में दो इक्वेशन है कि या ये सीधा कर देखें कि alpha into beta minus two है और two alpha minus beta plus four zero है, तो ऐसा लग रहा है कि एक टू और एक वन और एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव होगा। तो देखते हैं, देखिए अल्फा को लेते हैं माइनस टू और बीटा को लेते हैं वन, ठीक है, तो इससे तो कुछ हो नहीं रहा है। इसके साथ में अगर दूसरे वाला लेके देखें या एक काम करें उसको भी सॉल्व कर लेते हैं, A cross B dot C, हो सकता है कि उसमें डायरेक्ट यूज हो जाए, ठीक है, हमें इसकी जरूरत ही ना पड़े। तो ये जो दो वैल्यूज आई है इसका डायरेक्ट यूज करते हैं वहां पर, ठीक है, जो अपना आंसर आएगा उसी के अंदर। चलिए बात करते हैं A cross B dot C, क्या आएगा, alpha beta three minus beta minus alpha minus one, one minus two, ठीक है, वन माइनस टू और साथ में कितना आएगा माइनस वन, ठीक है ना, ये आ रहा है। चलिए करते हैं बात, ठीक है, तो इसकी वैल्यू निकालनी है हमें और उसको थ्री से डिवाइड करना है। सो देखते हैं कितना आएगा। मेरे को लग रहा है जरूरत तो पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर तो अल्फा बीटा का स्क्वायर के फॉर्मेट में आएगा। चलिए फिर भी देखते हैं, हो सकता है कॉमन वगैरह आ जाए। तो ये इधर से आएगा alpha minus two, so alpha into alpha minus two minus beta, ये और ये गया, ये इसके साथ मिलेगा प्लस बीटा और प्लस वन, तो यहाँ से आएगा बीटा प्लस वन, फिर ये इधर चला गया, यहाँ से आएगा प्लस का टू बीटा प्लस का अल्फा, प्लस का टू बीटा और प्लस का अल्फा, ये आ रहा है। इसमें देखिए क्या आ रहा है, alpha square minus beta square minus का टू अल्फा, यहां से आ रहा है माइनस बीटा और यहां से आएगा प्लस टू बीटा और यहां से आएगा प्लस का अल्फा। इसको थ्री से डिवाइड भी करना है, ठीक है, वो काम बाद में कर देंगे। सिंप्लीफाई किया थोड़ा तो minus two alpha plus alpha बन गया आपके सामने, ठीक है। There will be alpha square minus beta square, ये तो रहेगा ही, इसमें है माइनस टू अल्फा, उधर अल्फा, सो माइनस का अल्फा और साथ में इधर है माइनस बीटा, इधर टू बीटा, सो प्लस का बीटा, ये आ गया। इसमें से देखिए अल्फा माइनस बीटा कॉमन आ रहा है, सो अल्फा माइनस बीटा को कॉमन ले लिया तो यहाँ पर आएगा अल्फा प्लस बीटा और इसमें से माइनस साइन कॉमन लेना पड़ेगा, so that is minus one. इसका मतलब ये हो गया कि हमें अल्फा और बीटा की इंडिविजुअल वैल्यूज भी चाहिए होगी, ठीक है। और इसको फिर जो भी आंसर आएगा यहाँ से इसको आपको थ्री से डिवाइड कर देना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं, देखिए कितनी आएगी इंडिविजुअल वैल्यूज। अल्फा बीटा की वैल्यू कितनी थी मेरे पास में, माइनस टू, और उधर है मेरे पास में two alpha minus beta plus four will be zero, ठीक है। हाँ, तो इधर वन और उधर टू यूज करते हैं। देखिए अगर यहाँ वन यूज करेंगे और यहाँ पर माइनस टू यूज करेंगे, ठीक है, नहीं इधर प्लस टू और इधर माइनस वन, तो ये भी माइनस टू और ये भी माइनस टू और ये हो जाएगा आपका जीरो, ठीक है। और दोनों का प्रोडक्ट भी कितना आ गया, माइनस टू। इसका मतलब ये हुआ कि अल्फा तो कितना है आपका माइनस वन और बीटा की वैल्यू आपकी कितनी हो गई, टू हो गई, ठीक है ना। इसको सेटिस्फाई कर रही है, देखो माइनस वन पुट करेंगे minus two plus minus two minus four plus four zero, और दोनों का प्रोडक्ट आ रहा है माइनस टू। चाहो तो आप सॉल्व कर लीजिए, ठीक है ना, मैंने थोड़ा सा डायरेक्ट कर दिया है। Alpha minus beta minus one minus two, ये माइनस थ्री से थ्री कट जाएगा तो minus sign, alpha plus beta दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा वन, अल्फा प्लस बीटा कितना आएगा वन माइनस वन, नहीं कुछ गड़बड़ की हमने, कुछ ने कुछ किया है, देखो पक्का क्या किया है, minus two alpha minus alpha plus beta alpha square minus beta square, alpha minus one और बीटा की वैल्यू टू, तो माइनस वन और माइनस वन माइनस टू। एक बार डायरेक्ट पुट करना, देखे अल्फा स्क्वायर कितना आ रहा है one minus beta square minus four, alpha की value minus minus plus one और बीटा की वैल्यू कितनी है टू, तो कितना आ रहा है दो और एक तीन और एक चार माइनस चार जीरो, जीरो नहीं आना चाहिए, एक बार कैलकुलेशन देखते हैं। वो वाला पार्ट तो मेरे को ठीक लग रहा है, ठीक है, उधर से तो इसको देख लेते हैं एक बार, ठीक है, या उसको एक बार उल्टा करके देख लो, ठीक है, कहीं नहीं ये इसको सेटिस्फाई तो कर रहा है क्योंकि इधर आएगा तभी फोर बनेगा, टू अल्फा माइनस बीटा, तो वो वैल्यूज इसमें देखते हैं एक बार दोबारा। देखिए alpha minus two, alpha into alpha minus two, ये सही है, माइनस बीटा ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा प्लस बीटा और ये माइनस माइनस प्लस वन, ये भी ठीक है। फिर यहाँ से आएगा टू बीटा और प्लस अल्फा, ये भी ठीक है। इसको सॉल्व किया तो minus two alpha plus alpha होगा माइनस अल्फा और minus beta plus two beta होगा प्लस बीटा, तो alpha minus beta alpha plus beta minus one, तो इसकी जगह पर पुट की माइनस वन और minus two minus three by three that is minus one और alpha plus beta minus one प्लस टू और साथ में आ रहा है यहाँ से माइनस वन, ठीक है। तो ये हो रहा है जीरो, जबकि आंसर जीरो नहीं दिया गया। एक बार चेक करते हैं, चलिए आगे इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं, ठीक है, कि यहाँ से कितना आ रहा है, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ से अगर अल्फा और बीटा की हम बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अगर हम अल्फा की जगह पे माइनस वन पुट करते हैं और बीटा की जगह पे अगर टू पुट करते हैं, ठीक है, तो ये इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर रहा है और इसको भी कर रहा है। और चाहो तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो, इधर से अल्फा की वैल्यू इधर पुट करके और फिर जो भी वैल्यू सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है, इक्वेशन को सॉल्व करने से आ जाएगा। बट सिंपल डेटा है तो आप सीधा भी इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, देखिए कितना आएगा यहाँ से अल्फा टाइम, यहाँ से आएगा alpha plus two, plus two नहीं माइनस टू, ठीक है ना, अल्फा यहाँ से प्लस और ये minus two, so alpha minus two minus beta, यहाँ से आएगा बीटा प्लस वन और प्लस थ्री, यहाँ से कितना आएगा देखिए टू बीटा प्लस अल्फा। तो इसको सॉल्व करने से देखिए कितना आ रहा है, alpha square minus beta square minus two alpha plus three alpha, so there will be alpha, और साथ में देखिए बीटा की टर्म आएगी minus beta plus six beta, so there will be five beta. तो इसमें अगर हम वैल्यूज पुट करते हैं अल्फा और बीटा की वैल्यू माइनस वन और टू, तो देखिए कितना आ रहा है वन माइनस बीटा की स्क्वायर के टू पुट किया फोर, प्लस अल्फा की जगह पुट किया minus one, plus two put किया बीटा की जगह टेन, तो ये कट जाएगा और आपका आ जाएगा सिक्स। लेकिन देखिए ये पूरा प्रॉपर आंसर नहीं, क्योंकि इसको थ्री से डिवाइड भी करना है हमें, तो ये जो भी आएगा इसको थ्री से जब डिवाइड करेंगे तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो कितना होगा जीरो कोमा टू। तो ये आपका सही आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं next question, that is question number twenty nine. देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में आपसे बोला गया कि ए VECTOR और बी VECTOR दो दिए गए हैं और area of the parallelogram whose adjacent sides represented by the vector A and B. तो देखिए एरिया ऑफ the parallelogram क्या होता है, ए क्रॉस बी होता है इसका मॉडुलस। अगर दो आपको पास वाली साइड्स दी हुई हो तो इसका जो मॉडुलस होता है वही एरिया होता है। और ए क्रॉस बी कैसे निकालना है, I cap J cap K cap one alpha three three minus alpha and one. देखते हैं कितना आएगा, alpha plus three alpha, so four alpha I cap. यहां से आएगा आपके सामने minus J one minus nine minus eight, so ये हो जाएगा प्लस एट जे कैप। और लास्ट में आ जाएगा आपके सामने minus alpha minus three alpha, there will be minus four alpha K cap. तो ये क्या आ जाएगा, ये आपके सामने इसका जो मॉडुलस होगा वो इसका एरिया होगा, और इसका मॉडुलस जब निकालेंगे तो हमें मिलेगा, देखिए फोर को बाहर ले लीजिए, सो फोर तो बाहर आ जाएगा और रूट में आएगा one plus four plus one, और ये आपको कितना दिया है, ये दिया है आपको एट रूट थ्री के इक्वल।
ठीक है, नहीं वन नहीं आएगा, देखो यहाँ से अल्फा आएगा, यहाँ से भी अल्फा आएगा, so alpha square plus alpha square plus four will be equal to this. Four से कैंसिल आउट हो जाएगा टू टाइम, तो देखिए यहाँ से मिलेगा two time alpha square plus four will be equal to four into three twelve, so two alpha square will be equal to eight, तो alpha square will be equal to four. तो अल्फा की दो वैल्यूज आ रही है आपकी, एक टू और दूसरी माइनस टू। हमें कुछ बोला गया है कि अल्फा कैसा है, पॉजिटिव नेगेटिव नहीं बोला गया है, that means दोनों ही केस में शायद सेम आंसर आ रहा होगा, और हो सकता है कि अल्फा इसका डायरेक्ट ही यूज हो जाए। तो ए डॉट बी पूछा है, तो ए डॉट बी की अगर वैल्यू की हम बात करें तो देखिए कितना आएगा, A dot B will be equal to one into three that is three, alpha into minus alpha that is minus alpha square, और three into one so there will be again three, तो सिक्स माइनस अल्फा स्क्वायर, और क्योंकि इसीलिए आपको कुछ दिया हुआ नहीं था क्योंकि एक ही आंसर आ रहा है दोनों ही केस में, that is again zero comma zero two आपका सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर थर्टी में आपको बोला गया है कि ये जो x और y जो दो VECTOR है वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, और साथ में जो y VECTOR है आपका वो इसके साथ में परपेंडिकुलर है, तो लेमडा की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए सबसे पहले तो अगर y इसके साथ में परपेंडिकुलर है तो 2x plus y lambda y, इसका y के साथ में अगर डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो देखिए कितना आएगा, two time x dot y plus lambda time y dot y, there will be mod y का square will be equal to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। चलिए साथ में हमें ये दिया गया है कि x plus Y का मॉडुलस x के इक्वल है, तो इससे देखिए क्या कंडीशन आएगी, इससे का अगर मैं स्क्वायर कर दूं तो x plus y dot x plus y will be equal to हो जाएगा x dot x। देखिए कितना आएगा, मॉड x का स्क्वायर प्लस मॉड y का square plus two time x y x dot y will be equal to mod x का होल स्क्वायर। तो x तो कट जाएगा, y के अंदर एक इक्वेशन यहां पर है, एक इक्वेशन यहां पर है, टू एक्स वाई की जगह पर वैल्यू पुट कर सकते हो माइनस का मॉड वाई स्क्वायर, तो यहां पर पुट किया माइनस का mod y square plus lambda time mod y का square will be equal to zero. So mod y का स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, lambda minus one equal to zero. अब आपको दे रखा है कि x और y कैसे नॉन जीरो VECTOR है, तो मॉड y तो जीरो हो नहीं सकता, इसको जीरो होना पड़ेगा, और इसको जब जीरो करेंगे तो आपको लेमडा की वैल्यू मिलेगी जीरो वन, जो कि आपका सही आंसर होगा जीरो वन। लेमडा की वैल्यू ही आपसे पूछी है तो यही आपका आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करें क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन के अंदर आपको बोला गया है कि VECTOR दिए हैं आपको, VECTOR पर बहुत क्वेश्चंस हैं। देखिए इंटीजर टाइप में ए बी और सी तीन गिवन VECTOR है और VECTOR आर है जो आपका r cross A equal to C cross A को सेटिस्फाई कर रहा है, and r dot B zero है तो आर डॉट ए क्या होगा ये हमें निकालना है। चलिए बात करते हैं। देखिए r cross A equal to C cross A, जैसे पीछे हम कर रहे थे, इसको इधर ले आएंगे तो इधर लाएंगे तो क्या आएगा, देखिए r minus C cross A लिख सकते हैं हम उसको, r minus C cross A will be equal to zero. तो यहां से पता चलेगा कि आर माइनस सी जो है वो किसके इक्वल है, लैम्डा ए के इक्वल। तो आर की वैल्यू इक्वल हो गई मेरे पास किसके, c plus lambda time a। अब देखिए हमें आर का बी के साथ डॉट प्रोडक्ट जीरो दिया है तो आर का बी के साथ डॉट करते हैं तो आर डॉट बी कितना आएगा, c dot B plus lambda time A dot B. सारी वैल्यूज निकाल सकते हैं। आर डॉट बी जीरो दिया है, सी का बी के साथ डॉट प्रोडक्ट देखिए I dot I one minus J into minus J again plus one, और के की टर्म है नहीं तो हट जाएगी, plus lambda time A dot B कितना आएगा, देखिए ए आएगा हमारे सामने ए डॉट बी, ए का बी के साथ में, so one into one again one, इसके बाद two into minus one, so there will be minus two, और क्योंकि के इसमें है नहीं तो वो फिर से जीरो हो जाएगा, तो यहां से minus lambda plus two will be equal to zero, so lambda की वैल्यू टू आ गई। लैम्डा की वैल्यू टू यहां पुट करें तो आर VECTOR आ गया मेरे पास में किसके equal, C plus two A vector के। अब मेरे से क्या पूछा है, मेरे से पूछा है कि आर डॉट ए कितना होगा, तो आर डॉट ए की वैल्यू मैं यहां से निकाल सकता हूं, R dot A will be equal to कितना हो जाएगा, C dot A, C dot A की वैल्यू मैं निकाल सकता हूं plus two time mod A का होल स्क्वायर। ठीक है, सी डॉट ए मैंने निकाला है क्या पहले, सी डॉट ए नहीं निकाला, सी डॉट बी निकाला। चलिए सी और ए का dot product one into one is one, minus one into plus two is minus two, और साथ में minus one into one again one, तो ये तो जीरो आ रहा है, प्लस टू टाइम मॉड ए का whole square, four plus one plus one, so there will be six, तो जीरो प्लस ट्वेल्व, तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा यहाँ पर ट्वेल्व। ठीक है, तो बस नॉर्मल आपको VECTOR इक्वेशन को सॉल्व करना था, यहाँ पर इस तरीके से आराम से सॉल्व हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है, देखिए ट्वेल्व नहीं थर्टी टू, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू के अंदर आपको बोला गया है कि let three vectors A, B and C be such that C is the coplanar with A and B। देखिए अगर C A और B के साथ कोप्लेनर है तो आप इसको लिख सकते हो lambda time B cross A cross B, और चाहो तो आप B की जगह पर A का भी यूज कर सकते हो, दोनों पार्ट में आपका आंसर सही होगा क्योंकि A और B दोनों के साथ में वो कैसा है, कोप्लेनर है। क्लियर है? चलिए A डॉट C seven दिया है हमें और B is the perpendicular to C, ठीक है ना, B C के साथ परपेंडिकुलर है तो A ये है, B ये है, तो मीन्स सबसे पहले हमें C निकालना है, ठीक है ना। जब VECTOR C आ जाएगा तभी हमारा कुछ काम हो पाएगा। तो C VECTOR निकालते हैं। देखिए C will be equal to lambda time B dot B, there will be mod B square into vector A और माइनस ए डॉट बी, और ए और बी आपको बोला गया है कि vector and B is the perpendicular to C, अच्छा सी के साथ में परपेंडिकुलर है, ठीक है, तो बट हमें देखिए ए और बी दिए गए तो हम उसकी वैल्यू निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सो ए डॉट बी पहले दूर वाले के साथ किया, so mod B into A vector, फिर पास वाले के साथ किया, so A dot B into B vector, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपके सामने B cross A cross B। Mod B का होल स्क्वायर कितना होगा, देखिए four plus one that is five, so lambda time five into vector A, vector A कितना है minus I plus J plus K, minus I K plus J K plus K K, minus A dot B, दोनों का डॉट प्रोडक्ट कितना आएगा minus two, two into minus one minus two, J गायब हो जाएगा, के की जगह पर one into B vector, B vector है two I cap plus K cap. देखिए कितना आ रहा है, ये आएगा आपका lambda time minus five I, यहाँ पर minus two plus one minus minus plus one हो जाएगा, ये पूरा कैंसिल आउट हो गए प्लस वन, तो उसके साथ उसको ऐड करना है minus five plus two, there will be minus three I cap plus five J cap, उधर है नहीं, so plus five J cap और five K plus K will be six K cap. तो ये आ जाएगा आपका VECTOR C। अब आपको दिया कि ए डॉट सी की वैल्यू सेवन है, तो इसका ए के साथ में डॉट प्रोडक्ट करते हैं, तो देखिए बाहर है lambda minus three into minus one there will be plus three, plus five into one so there will be five, और सिक्स इंटू वन अगेन सिक्स, और ये आपको कितना दिया है, ये दिया है कि आपको सेवन के इक्वल है, तो कितना आएगा देखिए six plus five eleven plus three fourteen, so यहाँ से लेमडा की वैल्यू आ गई वन बाई टू, और लेमडा की वैल्यू वन बाई टू हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो हमें VECTOR C मिल जाएगा। क्लियर है? अच्छा ये कंडीशन तो हमारी कहीं काम में नहीं आई, B is the perpendicular to C, अच्छा हाँ ये चीज हमने यहाँ काम में ले ली। देखिए ये जो हमने कंडीशन लिखी है ना, B is the perpendicular to C, ठीक है, तो ए क्रॉस बी का जो क्रॉस प्रोडक्ट करना है ना वो आप बी के साथ ही कर सकते हो, ठीक है ना, यहाँ पर आप ए को नहीं ले सकते हो, ठीक है ना, क्योंकि ए के साथ लोगे तो फिर वो परपेंडिकुलर नहीं आ पाएगा, ठीक है। चलिए सो यहाँ से बात करते हैं A plus B plus C का मॉडुलस का स्क्वायर। तो देखिए आई के कोएफिशिएंट्स को ऐड करते हैं सबके, इधर है माइनस वन, ध्यान से देखना माइनस वन, यहाँ पर आई का कोएफिशिएंट प्लस टू, उधर लेमडा की वैल्यू वन बाई टू आई थी, so minus three by two into I cap. अब देखिए जे के कोएफिशिएंट यहाँ पर है वन, यहाँ पर जे है नहीं, वहां से आएगा plus five by two J cap. K की बात करते हैं, के का कोएफिशिएंट यहां से वन, यहां से भी वन, और उधर से आएगा six by two, there will be three K cap. तो देखिए कितना आएगा, इसका स्क्वायर करना है, ठीक है, मॉडुलस का स्क्वायर निकालना है, तो चलिए निकाल लेते हैं, यहाँ पर लिख लेते हैं। इधर से कितना आएगा देखिए टू माइनस वन वन, ठीक है, तो इधर वन बचेगा, so one into two one, one into two is two, two minus three is minus one, तो पहले वाली टर्म आएगी आपकी one by four plus seven by four, ये आएगी फोर्टी नाइन बाई फोर, और यहाँ से कितना आएगा three plus one plus five six, three plus one four plus one five, five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, और इसको टू के साथ मल्टीप्लीकेशन करना है। देखिए कितना आएगा fifty by four, twenty five by two, two से टू कट जाएगा, सो there is twenty five, और twenty five into two, so there will be fifty. तो ये आपका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस फिफ्टी, जो कि आपका करेक्ट आंसर है फाइव जीरो, फाइव जीरो नहीं सेवेंटी फाइव, ठीक है ना, ये आपका क्या है सही आंसर है, ठीक है। VECTOR C निकालना था, तीनों को ऐड करना था और ऐड करके उसका मॉडुलस निकाल के टू से मल्टीप्लीकेशन करना था, और यही आपका क्या था क्वेश्चन था। क्लियर है? तो देखिए हमने अच्छी तरीके से इसको डिस्कस करने की कोशिश की आप लोगों के साथ, ठीक है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहा हो इसके अंदर तो आप आकर के पूछ सकते हैं डाउट क्लास में अपना। Clear? Okay, thank you very much.